हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा youtube channel Subah study पे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास। हम लोग का बायो खत्म हो गया और फिजिक्स स्टार्ट है, उसके बाद आएगा केमिस्ट्री, उसके बाद जो आएगा मिक्स आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हो जाएगा, ल्यूमेन किसका मात्रक है? ल्यूमेन जो है ये ज्योति फ्लक्स का मात्रक है। और कैंडेला किसका मात्रक होता है? तो ज्योति तीव्रता का। ल्यूमेन हो जाएगा ज्योति फ्लक्स का और कैंडेला कहेगा तो ज्योति तीव्रता का। इसमें कुछ आसान क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में आसान ही गलत हो जाता है, तो रिवीजन के लिए देख लीजिएगा। कौन सी अदिश राशि है? बोल रहा है कि कौन सी अदिश राशि है, तो इसमें ऊर्जा अदिश राशि है। संवेग और बल आघूर्ण ये सदिश राशि है। संवेग और बल आघूर्ण कहेगा तो सदिश राशि हो जाएगा, और कार्य और ऊर्जा का एसआई मात्रा कहेगा तो जूल हो जाएगा। संवेग बराबर होता है वेग गुणे द्रव्यमान बराबर होता है संवेग। आगे देखेंगे तीन नंबर हो जाएगा, प्रकाश वर्ष की प्रकाश वर्ष की इकाई है, तो प्रकाश वर्ष जो है ये दूरी की इकाई है, और एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ पॉइंट चार छः गुणे दस के पावर पंद्रह मीटर। द्रव्यमान क्या होता है? तो द्रव्यमान अपवर्तित रहता है और भार परावर्तित रहता है। भूकंपीय तीव्रता का मापक यंत्र क्या है? तो ये हो जाएगा सीस्मोग्राफ। और ध्वनि की तीव्रता किससे मापते हैं? तो ऑडियोमीटर से मापते हैं। केस्कोग्राफ से मापा जाता है पौधे की वृद्धि। और केस्कोग्राफ के कहेगा खोज किसने किया था? तो जेसी बोस किए थे। एनीमोमीटर से क्या मापा जाता है? तो पवन की दिशा या गति। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा, चाल एवं वेग का मात्रक क्या है? तो ये हो जाएगा चाल और वेग का मात्रक हो जाएगा मीटर पर सेकेंड, और त्वरण का मात्रक कहेगा तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा। लंबाई का मात्रक हो जाएगा मीटर या किलोमीटर। भौतिक विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है? भौतिक विज्ञान का पिता कहा जाता है आइंस्टीन को, और इनको नोबेल पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ इक्कीस में। आइंस्टीन ने प्रकाश के विद्युत प्रभाव के भी की खोज किए थे। जीव विज्ञान के पिता कहेगा तो अरस्तु हो जाएंगे। और जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग पहली बार किसने किया था? लैमार्क और ट्रेविरेनस ने। कब था? अठारह सौ एक में। भारत के आइंस्टीन आपसे पूछेगा तो नागार्जुन हो जाएंगे। भारत के आइंस्टीन किसे कहते हैं? नागार्जुन को। और गति के नियम के खोज किसने किया था? न्यूटन किए थे। आगे हो जाएगा, ई बराबर एम सी स्क्वायर समीकरण किसने दिया था? तो ये दिए थे आइंस्टीन ने। और गति के नियम खोज किए थे न्यूटन। नाभिक के कहेगा खोज किसने किया था? तो रदरफोर्ड किए थे। और परमाणु संरचना दिए थे नील्स बोर। और परमाणु सिद्धांत के खोज किए थे जॉन डाल्टन। परमाणु संरचना कहेगा तो नील्स बोर हो जाएंगे। समतल कोण का मात्रक क्या है? तो समतल कोण के मात्रक हो जाएगा रेडियन, और ठोस कोण के मात्रक होता है स्टेरेडियन। दो वस्तुओं के बीच की दूरी किससे मापी जाती है? दो वस्तुओं के बीच की दूरी सेक्सटेंट से मापते हैं। और पार्सेक किसकी इकाई है? तो दूरी की इकाई है। आगे देखेंगे नौ नंबर हो जाएगा, सोनार का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? सोनार का प्रयोग किया जाता है नाव संचालकों द्वारा। और स्टेथोस्कोप का प्रयोग करते हैं डॉक्टर। जो अंतरिक्ष यात्री है, अंतरिक्ष यात्री को जो आकाश दिखाई देता है वो काला दिखाई देता है। और सोनार में कौन सी तरंग का प्रयोग किया जाता है? तो पाराश्रव्य तरंग का प्रयोग किया जाता है सोनार में। और ये सोनार से क्या खोजा जाता है? जो समुद्र में किसी वस्तु भूल जाती है तो उसे पता लगाने के लिए सोनार का प्रयोग किया जाता है। गैसों का दाब किससे मापा जाता है? गैसों का दाब मापा जाता है मैनोमीटर से। और द्रव्य की संयनता कहेगा, द्रव्य की संयनता का माप किससे किया जाता है? तो विस्कोमीटर से। ताप बढ़ाने पर द्रव्य की संयनता घटती है और गैस की संयनता जो है बढ़ती है। संयनता के एसआई मात्रा कहेगा तो पॉइज हो जाएगा। ताप बढ़ाने पर द्रव्य की संयनता घटती है और गैस के संयनता कहेगा तो बढ़ती है। टैकोमीटर से चाल मापा जाता है, टैकोमीटर से चाल मापते हैं। द्रव्य प्रवाह की गति किससे मापते हैं? वेंचुरी मीटर से। द्रव्य की प्रवाह की गति कहेगा तो वेंचुरी मीटर से मापते हैं। आगे देखेंगे ग्यारह नंबर हो जाएगा, निम्न में से सदिश राशि कौन है? तो इसमें संवेग, त्वरण और आवेग ये सभी सदिश राशि हैं। त्वरण का एसआई मात्रा कहेगा तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा। और बल गुणे समय बराबर होता है आवेग, और वेग गुणे द्रव्यमान बराबर होता है संवेग, और बल गुणे समय बराबर हो जाएगा आवेग। बल का एसआई मात्रक कहेगा क्या है? तो बल का एसआई मात्रक हो जाएगा न्यूटन, और सीजीएस मात्रक कहेगा तो डाइन हो जाएगा। और एक न्यूटन बराबर दस के पावर पाँच डाइन होता है। वाट किसका मात्रक है? तो ये शक्ति का मात्रक है। द्रव्यमान का मात्रक हो जाएगा ग्राम या किलोग्राम। कैंडिला किसका मात्रक है? कैंडिला ज्योति तीव्रता का मात्रक है। ल्यूमेन कहेगा तो ज्योति फ्लक्स के हो जाएगा। आगे देखेंगे चौदह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, एक माइक्रोन बराबर होता है, एक माइक्रोन बराबर जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक एम एम होता है, एक मिलीमीटर होता है। और मीटर में कहेगा तो दस के पावर माइनस छः होता है। एक माइक्रोन बराबर मीटर में दस के पावर माइनस छः मीटर होता है। बोलोमीटर से क्या मापा जाता है? बोलोमीटर से, बोलोमीटर से क्या मापते हैं? तापमान मापते हैं। और समय का मात्रा कहेगा तो अधिवर्ष हो जाएगा। कार्य और ऊर्जा का मात्रक हो जाएगा जूल। कार्य और ऊर्जा का मात्रक हो जाएगा जूल। आगे देखेंगे सोलह नंबर हो जाएगा, एक कैरेट हीरा किसके बराबर होता है? एक कैरेट हीरा जो है दो सौ मिलीग्राम के बराबर होता है। और सोना के शुद्धता किससे मापते हैं? तो कैरेट से। सोना के शुद्धता मापा जाता है कैरेट से। और एक कैरेट हीरा का मान होता है दो सौ मिलीग्राम। और शुद्ध सोना कौन सा होता है? तो जो चौबीस कैरेट का होता है वो शुद्ध सोना होता है। जल की प्रवाह की दर किससे मापते हैं? जल की प्रवाह की दर मापते हैं क्यूसेक से। और एक क्यूसेक बराबर होता है अट्ठाईस पॉइंट तीन लीटर। और जल की गति किससे मापते हैं? तो वेंचुरी मीटर से। और जल की प्रवाह की दर कहेगा तो क्यूसेक से मापते हैं। और एक क्यूसेक बराबर हो जाएगा अट्ठाईस पॉइंट तीन लीटर।
आगे देखेंगे अठारह नंबर हो जाएगा, महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो सोनार का उपयोग किया जाता है। महासागर में डूबी हुई वस्तुओं के खोजने के लिए सोनार का उपयोग करते हैं। गैल्वेनोमीटर से क्या मापते हैं? तो धारा मापते हैं। ऑडियोमीटर से कहेगा तो श्रवण सीमा मापते हैं। और सेक्सटेंट से मापते हैं दो वस्तुओं के बीच की दूरी। सबसे बड़ा महासागर आपसे पूछेगा तो क्या हो जाएगा? सबसे बड़ा महासागर हो जाएगा दक्षिण। सबसे बड़ा महासागर होता है दक्षिण चीन सागर। सबसे बड़ा महासागर हो जाएगा दक्षिण चीन सागर। आगे देखेंगे उन्नीस नंबर हो जाएगा, एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है, एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ पॉइंट चार छः गुणे दस के पावर बारह किलोमीटर और नौ पॉइंट चार छः गुणे दस के पावर पंद्रह मीटर। बारह किलोमीटर में कहेगा तो बारह हो जाएगा क्योंकि किलोमीटर में दस के पावर तीन होता है। और एक पार्सेक बराबर कहेगा तो इसमें हो जाएगा तीन पॉइंट दो छः, एक पार्सेक बराबर हो जाएगा तीन पॉइंट दो छः प्रकाश वर्ष और मीटर में कहेगा तो तीन पॉइंट जीरो आठ गुणे दस के पावर सोलह मीटर। एक पार्सेक बराबर तीन पॉइंट दो छः प्रकाश वर्ष या मीटर में कहेगा तो तीन पॉइंट जीरो आठ गुणे दस के पावर सोलह मीटर। मापक की एसआई पद्धति को कब स्वीकार किया गया था? स्वीकार कहेगा तो उन्नीस सौ सड़सठ में मापक की एसआई पद्धति को स्वीकार किया गया था और लागू किया गया था उन्नीस सौ इकहत्तर में। मूल मात्रा की संख्या कहेगा तो सात है। आगे देखेंगे इक्कीस नंबर हो जाएगा, त्वरण का एसआई मात्रक होता है। त्वरण का एसआई मात्रक कहेगा तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा और मीटर पर सेकेंड होगा वेग या चाल का। दूरी के मात्रक हो जाएगा मीटर और द्रव्यमान का मात्रक हो जाएगा किलोग्राम। पायरोमीटर किसके मापन में प्रयोग किया जाता है? पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है ऊंचे ताप को मापने के लिए और वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। आपेक्षिक घनत्व में मापा जाता है हाइड्रोमीटर से और आपेक्षिक आर्द्रता कहेगा तो हाइग्रोमीटर से मापते हैं। आगे देखेंगे तेईस नंबर हो जाएगा, पार्सेक इकाई है। पार्सेक कहेगा किसकी इकाई है? तो पार्सेक दूरी की इकाई है। मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई थी? मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति लागू हुई थी उन्नीस सौ इकहत्तर में और कहेगा कब स्वीकार किया गया था तो उन्नीस सौ सड़सठ में। सरकारिया आयोग के गठन कब किया गया था? सरकारिया आयोग के गठन किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में और सरकारिया आयोग अपनी रिपोर्ट पेश की थी उन्नीस सौ सतासी में। और वही जो एप्पल संचार उपग्रह था इसका प्रक्षेपण हुआ था उन्नीस सौ इक्यासी में। चौदह बैंकों का जो राष्ट्रीयकरण हुआ था तो ये हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में और इसके बाद जो छः बैंक का राष्ट्रीयकरण हुआ वो हुआ था उन्नीस सौ अस्सी में।
आगे देखेंगे पच्चीस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सदिश राशि नहीं है? तो इसमें आयतन सदिश राशि नहीं है, आयतन अदिश राशि है। बाकी विस्थापन, वेग और बल कहेगा तो ये हो जाएगा सदिश राशि। सदिश राशि में परिमाण और दिशा दोनों होता है, जबकि अदिश राशि में केवल परिमाण होता है। निम्नलिखित में से कौन सदिश राशि है? तो इसमें वेग हो जाएगा सदिश राशि, बाकी द्रव्यमान, लंबाई और समय अदिश राशि हो जाएगा। बल का सीजीएस मात्रक क्या होता है? बल का सीजीएस मात्रक कहेगा तो डाइन हो जाएगा और एसआई मात्रक हो जाएगा न्यूटन, और एक न्यूटन बराबर दस के पावर पाँच डाइन होता है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा अट्ठाईस नंबर है, वृत्तीय मार्ग पर केंद्र की ओर लगने वाले बल क्या कहलाता है? जो बल केंद्र की ओर लगता है उसे अभिकेंद्रीय बल कहते हैं, और जो बल बाहर की ओर लगता है उसे कहते हैं अपकेंद्रीय बल। और अपकेंद्रीय बल जो है यह भासी बल भी है। गुरुत्वाकर्षण बल ये सबसे कमजोर बल है और नाभिकीय बल कहेगा तो सबसे मजबूत बल है। उनतीस नंबर हो जाएगा, एक न्यूटन बराबर होता है दस के पावर पाँच डाइन। वेग परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? वेग परिवर्तन के दर को त्वरण कहते हैं। वेग परिवर्तन के दर को क्या कहते हैं? त्वरण कहते हैं। और बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण। संवेग बराबर कहेगा तो वेग गुणे द्रव्यमान होता है। आगे देखेंगे इकतीस नंबर हो जाएगा, सागर की गहराई किससे मापी जाती है? सागर की गहराई मापते हैं फैदोमीटर से, और एक फैदोमीटर बराबर कहेगा तो होता है छः फीट, और मीटर में पूछेगा तो एक पॉइंट आठ मीटर। फीट में छः फीट होता है, मीटर में एक पॉइंट आठ मीटर होता है। विस्कोमीटर से द्रव्य की सैन्यता मापते हैं और टेकोमीटर से वस्तु की चाल मापते हैं। एसआई पद्धति में मूल मात्रकों की संख्या कहेगा कितनी है तो ये हो जाएगा सात। आगे देखेंगे तैंतीस नंबर हो जाएगा, त्वरण की बीमा है। त्वरण के बीमा कहेगा तो एल टी के पावर माइनस टू हो जाएगा। एल हो जाएगा दूरी और टी सूचित करता है समय को। और संवेग या आवेग के मात्रक होता है M, M L T inverse. संवेग या आवेग का मात्रक होता है एम मात्रक सॉरी बीमा होता है एम एल टी इनवर्स। और वही वेग के बीमा कहेगा तो एल टी इनवर्स होता है। वेग या चाल के बीमा हो जाएगा एल टी इनवर्स। घन कोण का मात्रक है स्टेरेडियन। घन कोण के मात्रक हो जाएगा स्टेरेडियन। आगे देखेंगे पैंतीस नंबर हो जाएगा, झूठ का पता लगाने वाला यंत्र को क्या कहते हैं? तो ये हो जाएगा पॉलीग्राफ। पनडुब्बी के अंदर से बाहर देखने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? पनडुब्बी के अंदर से बाहर देखने के लिए पेरिस्कोप का उपयोग किया जाता है। दूरबीन से दूर की वस्तुएं देखते हैं, दूरबीन से दूर की वस्तु को देखते हैं। और टेलीस्कोप से क्या देखते हैं? तो छोटी वस्तु को ये बड़ा दिखाता है। टेलीस्कोप में ये फिल्म के में भी उपयोग किया जाता है। माइक्रोस्कोप से सूक्ष्म जीव को देखते हैं।
आगे देखेंगे सैंतीस नंबर हो जाएगा, समुद्री दूरी मापने की इकाई है। सम, समुद्री दूरी मापने की इकाई हो जाएगा नॉटिकल मील या समुद्री दूरी। समुद्री दूरी को मापते हैं नॉटिकल मील से, और एक नॉटिकल मील बराबर होता है अठारह सौ बावन मीटर। एक नॉटिकल मील बराबर कहेगा तो अठारह सौ बावन मीटर हो जाएगा। और पानी की बहाव की दर कहेगा किससे मापते हैं तो क्यूसेक से। और प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है तो दूरी का। एक नॉटिकल मील बराबर होता है अठारह एक पॉइंट आठ पाँच दो किलोमीटर। किलोमीटर में कहेगा तो एक पॉइंट आठ पाँच दो मीटर हो जाएगा और केवल मीटर में कहेगा तो अठारह सौ बावन मीटर हो जाएगा। आगे देखेंगे उनचालीस नंबर हो जाएगा, एक बैरल में कितना लीटर होता है? एक बैरल में होता है एक सौ उनसठ लीटर और एक गैलन में कहेगा तो तीन पॉइंट आठ लीटर होता है। एक बैरल में होता है एक सौ उनसठ लीटर और एक गैलन में तीन पॉइंट आठ लीटर होता है। बल गुणनफल होता है, बल किसका गुणनफल होता है तो द्रव्यमान गुणे त्वरण का, और संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुणे वेग। आगे देख लेंगे, अगला हो जाए टेस्ट पेपर बारह में कि पहला क्वेश्चन है, कपड़ा सुखाने तथा दूध से मक्खन निकालने वाली मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये कार्य करता है अपकेंद्रीय बल पर। और सबसे मजबूत बल कहेगा तो नाभिकीय बल हो जाएगा और अपकेंद्रीय बल को आभासी बल कहते हैं। गुरुत्वाकर्षण बल सबसे कमजोर बल है। और ग्रह जो परिक्रमा करता है सूर्य के, उसमें अभिकेंद्रीय बल होता है। वस्तु का भार सर्वाधिक होता है, वस्तु का भार जो सर्वाधिक होगा ध्रुव पर होगा और केंद्र पर जीरो होगा और विषुवत रेखा पर होता है ये कम होता है। आगे देखेंगे तीन नंबर हो जाएगा, गति के नियमों के प्रतिपादक हैं। गति के नियम के प्रतिपादक कहेगा तो न्यूटन हो जाएंगे। नाभिक के खोज किए थे रदरफोर्ड और गैलीलियो ने जड़त्व के नियम के खोज किए थे। और प्रकाश के विद्युत प्रभाव के खोज कहेगा किसने किया था? आइंस्टीन किए थे। प्रथम श्रेणी के उत्तोलक है, प्रथम श्रेणी के कहेगा उत्तोलक कौन सी है तो इसमें सभी हो जाएगा। कैंची प्रथम श्रेणी का उत्तोलक है, पिलास भी हो जाएगा, हैंडपंप भी हो जाएगा, या किला उखाड़ने वाला जो मशीन होता है, किला उखाड़ने वाला मशीन वो हो जाएगा। और झूला ये भी प्रथम श्रेणी का उत्तोलक है। झूला, कील उखाड़ने वाला मशीन, कैंची, पिलास और हैंडपंप ये प्रथम श्रेणी के उत्तोलक है। आगे देखेंगे पाँच नंबर हो जाएगा, द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक कौन सी है तो इसमें हो जाएगा सरौता। द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक हो जाएगा सरौता और तृतीय श्रेणी के उत्तोलक कहेगा तो स्टेपलर और चिमटा हो जाएगा। किस घर्षण का मान सबसे कम होता है? कहेगा किस घर्षण का मान कम होता है तो लोटनिक घर्षण का जो मान होता है कम होता है और स्थैतिक घर्षण का मान अधिक होता है। घर्षण बल को क्षयकारी बल कहते हैं और अपकेंद्रीय बल को कहते हैं आभासी बल। सात नंबर हो जाएगा, गैलीलियो का जड़त्व का नियम क्या कहलाता है? तो गैलीलियो का जड़त्व का जो नियम है न्यूटन का प्रथम गति नियम को कहते हैं और इससे बल के परिभाषा मिलता है और न्यूटन के गति के द्वितीय नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होता है। आगे देखेंगे आठ नंबर हो जाएगा, वस्तु का भार शून्य होता है। वस्तु के भार शून्य होगा केंद्र पर और अधिक होगा ध्रुव पे और न्यूनतम कहेगा तो विषुवत रेखा पर होता है। आगे देखेंगे इसमें बहुत सा क्वेश्चन जो है रिपीट हुआ है और बार बार सुनने या देखने से क्या होगा कि आपको जल्द याद हो जाएगा। जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? जेट इंजन जो कार्य करता है यह रेखीय संवेग के सिद्धांत पर कार्य करता है। ताप का एसआई मात्रा कहेगा तो केल्विन हो जाएगा। जड़त्व का माप क्या है? तो द्रव्यमान है। आगे देखेंगे दस नंबर हो जाएगा, बस के अचानक चलने पर यात्री पीछे की ओर गिरता है, इसका कारण क्या है? तो इसमें हो जाएगा विराम जड़त्व के कारण। और जब गति जड़त्व के कारण क्या है? तो जो बस एकाएक रुकता है तो व्यक्ति जो क्या होता है आगे की ओर झुक जाता है, इसमें गति जड़त्व के कारण होता है। और बस अचानक चलने से यात्री पीछे की ओर होगा तो इसमें विराम जड़त्व का कारण होता है। आगे देख लेंगे ग्यारह नंबर हो जाएगा, जड़त्व के नियम की खोज किसने की? जड़त्व के नियम के खोज किए थे गैलीलियो ने और नाभिक के खोज किए थे रदरफोर्ड। गति के नियम के खोज किए थे न्यूटन और नील्स बोर ने परमाणु संरचना के खोज किए थे। एक किलोग्राम किसके बराबर होता है? एक किलोग्राम बराबर होता है नौ पॉइंट आठ न्यूटन के। आगे देखेंगे तेरह नंबर हो जाएगा, प्रक्षेपण पथ कैसा होता है? जो प्रक्षेपण पथ होता है वो होता है परवलयकार। और हमारी आकाशगंगा की जो आकृति है ये कैसी है? तो ये सर्पिलाकार है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा चौदह नंबर है, बल की परिभाषा प्राप्त होती है। बल की परिभाषा प्राप्त होती है न्यूटन के प्रथम नियम से। और बल के व्यंजन कहेगा तो न्यूटन के द्वितीय नियम से प्राप्त होता है, जो कि होता है फोर्स बराबर मास गुणे एक्सीलरेशन, यानी कि बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण। न्यूटन के तृतीय गति नियम से पानी में जो तैरना होता है इसमें कारण होता है न्यूटन के तृतीय नियम का। आगे देखते हैं पंद्रह नंबर हो जाएगा, मशीनों में घर्षण को कम करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो स्नेहक या ग्रेफाइट का। भार का मात्रक क्या होता है? भार का मात्रक हो जाएगा न्यूटन और किलोग्राम हो जाएगा द्रव्यमान का मात्रक। आगे देखेंगे सत्रह नंबर है, बल का व्यंजक प्राप्त होता है तो न्यूटन के द्वितीय गति नियम से। प्रिंसिपिया पुस्तक के लेखक कौन है? प्रिंसिपिया पुस्तक के लेखक हो जाएंगे न्यूटन। और पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक हैं अरस्तु, इन्हें जीव विज्ञान के पिता भी कहा जाता है। आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ इक्कीस में।
आगे देखेंगे उन्नीस नंबर हो जाएगा, प्रक्षेपण गति के उदाहरण है तो उपयुक्त दोनों। प्रक्षेप्य गति के उदाहरण हो जाएगा धनुष से छूटा हुआ बाण या तोप से निकला हुआ गोला। वस्तु के जड़त्व का माप की इकाई है तो ये हो जाएगा द्रव्यमान। और घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बाई आयतन, घनत्व बराबर हो जाता है द्रव्यमान बटे आयतन। आगे देखेंगे इक्कीस नंबर हो जाएगा, चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार पृथ्वी के भार के होता है तो जो चंद्रमा पर भार होता है वो पृथ्वी के भार का एक बटे छः गुना होता है। और चंद्रमा के द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान के कहेगा तो एक बटे इक्यासी गुना होता है। आगे देखेंगे तेईस नंबर हो जाएगा, प्रक्षेपण की ऊंचाई अधिकतम होगी जब जब प्रक्षेप की कोण होगी, प्रक्षेप की ऊंचाई अधिकतम होगी जब उसका कोण होगा नब्बे डिग्री। और अधिकतम दूरी कब होगा तो जब उसका कोण होगा पैंतालीस डिग्री। अधिकतम दूरी होगा पैंतालीस डिग्री पर, अधिकतम ऊंचाई कहेगा तो नब्बे डिग्री पर। किसी वस्तु का भार पृथ्वी पर 600 न्यूटन है तो उसके चंद्रमा पर उसका भार क्या होगा तो 100 न्यूटन हो जाएगा, एक बटे छः हो जाएगा तो भाग देने पर 100 न्यूटन हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है पच्चीस नंबर, किसी वस्तु के द्रव्यमान और वेग के गुणनफल क्या कहलाता है तो ये कहलाता है संवेग, संवेग कहलाता है। और बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण। आगे देखेंगे छब्बीस नंबर हो जाएगा, कौन अभिकेंद्रीय बल का उदाहरण है तो ये हो जाएगा सूर्य की परिक्रमा करते हुए ग्रह है। आगे देखेंगे सत्ताईस नंबर, सर्कस में मौत का कुआं का खेल किसका उदाहरण है तो ये हो जाएगा अपकेंद्रीय बल का। आगे देखेंगे अट्ठाईस नंबर हो जाएगा, वाहनों में स्नेहकों का प्रयोग किया जाता है घर्षण को कम करने के लिए। वाहन में जो स्नेहक दिया जाता है तो उसमें घर्षण को कम करने के लिए लगाया जाता है, जिसे हम लोग ग्रीस बोलते हैं। प्रक्षेप की अधिकतम दूरी तक फेंकने के लिए किस कोण का प्रक्षेपित किया जाना चाहिए? जो अधिकतम दूरी फेंकना हो तो प्रक्षेप के कोण होना चाहिए पैंतालीस डिग्री, और अधिक ऊंचाई पर बिगना हो तो इसे नब्बे डिग्री के कोण पर फेंका जाता है। आगे देखेंगे तीस नंबर हो जाएगा, चिमटा किस श्रेणी के उत्तोलक का उदाहरण है? चिमटा हो जाएगा तृतीय श्रेणी का, चिमटा तृतीय श्रेणी का उत्तोलक के उदाहरण हो जाएगा। कैंची और पिलास ये प्रथम श्रेणी का है। ओपनर कहेगा तो द्वितीय श्रेणी का हो जाएगा, ओपनर द्वितीय श्रेणी का हो जाएगा। और मनुष्य के हाथ भी द्वितीय श्रेणी का हो जाएगा। चिमटा मनुष्य के हाथ हो जाएगा तृतीय श्रेणी का, कैंची और पिलास हो जाएगा प्रथम श्रेणी के, ओपनर कहेगा तो द्वितीय श्रेणी का हो जाएगा। कार्य बराबर होता है, कार्य बराबर होता है बल गुणे विस्थापन। आगे देखेंगे बत्तीस नंबर है, रॉकेट का कार्य प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित है? रॉकेट का जो कार्य प्रणाली है ये संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है।
जेट इंजन कहेगा तो ये रैखिक संवेग संरक्षण पर आधारित है। रॉकेट का कार्य प्रणाली हो जाएगा संवेग संरक्षण पर आधारित और जेट इंजन कहेगा तो रैखिक संवेग संरक्षण पर आधारित होता है। आगे देखेंगे तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, डंडे से प्रहार करने पर कोट की धूल झड़ जाती है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण हो जाएगा विराम जड़त्व के कारण। आगे देखेंगे चौंतीस नंबर हो जाएगा, संवेग की बीमा होती है, संवेग या वेग की बीमा होता है एम एल टी इनवर्स। पैंतीस नंबर हो जाएगा लास्ट क्वेश्चन, वस्तु का भार कम कहेगा कहाँ पे होता है? वस्तु का भार न्यूनतम यानी कि कम होगा विषुवत रेखा पर, अधिकतम होगा ध्रुव पे और शून्य हो जाएगा केंद्र पर। पहला क्वेश्चन है, कार्य का एसआई मात्रक क्या है? कार्य का जो एसआई मात्रक होता है ये होता है जूल, और वही सीजीएस मात्रक कहेगा तो अर्ग हो जाएगा। कार्य का एसआई मात्रक जूल होता है और सीजीएस मात्रक कहेगा तो अर्ग हो जाएगा। एक जूल बराबर होता है दस के पावर सात अर्ग। शक्ति के मात्रक कहेगा तो वाट हो जाएगा। और कार्य और ऊर्जा के मात्रक भी जूल ही होता है। दो नंबर हो जाएगा, किसी वस्तु का वेग दुगना करने पर उसकी गतिज ऊर्जा हो जाएगी। किसी वस्तु का आप वेग दुगना कीजिएगा तो उसका गतिज ऊर्जा जो होता है ये चौगुनी होता है, क्योंकि we square होता है और वेग को दुगना करने पर ये स्क्वायर कीजिएगा तो चार हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा तो चौगुनी हो जाएगा। वही द्रव्यमान या द्रव्यमान को दुगना कीजिएगा तो भी वेग दुगना, द्रव्यमान के अगर दुगना कीजिएगा तो ये हो जाएगा उसका वेग दुगना हो जाएगा। आगे देखेंगे तीन नंबर देखते हैं, पृथ्वी की सतह से ऊपर जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है? ये घटता है और नीचे आने पर भी घटता ही है। गुरुत्वीय त्वरण के मान कहेगा तो सबसे अधिक होता है ध्रुव पे और न्यूनतम होता है कहाँ पे तो विषुवत रेखा पर, और केंद्र पर हो जाएगा जीरो। एक मेगावाट बराबर होता है एक हज़ार किलोवाट। एक मेगावाट बराबर होता है एक हज़ार किलोवाट। अब एक मेगावाट बराबर होता है दस के पावर छः मेगावाट। आगे देखेंगे पाँच नंबर हो जाएगा, कार्य करने की दर कहलाता है। कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं और कार्य करने की क्षमता को कहते हैं ऊर्जा। बल क्या है तो ये सदिश राशि है और कार्य या ऊर्जा ये अदिश राशि है। बल बराबर होता है मास गुणे एक्सेलरेशन यानी कि द्रव्यमान गुणे त्वरण हो जाएगा। कार्य करने की क्षमता कहलाती है तो ये ऊर्जा कहलाती है और कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। कार्य क्या हो सकता है तो कार्य जो है ये ऋणात्मक हो सकता है। भार क्या है तो भार एक सदिश राशि है। गुरुत्वीय त्वरण का मान कम कहाँ पे होता है? गुरुत्वीय त्वरण का मान कहेगा तो कम होता है विषुवत रेखा पर और अधिक होता है ध्रुव पर और केंद्र पर क्या होता है तो शून्य होता है। आगे देखेंगे आठ नंबर हो जाएगा, जब कोई वस्तु जब कोई वस्तु ऊंचाई से गिराई जाती है तो उसका भार होता है तो भार उसका क्या होगा अपवर्तित रहेगा।
हवा के अनुपस्थिति में, हवा जब उपस्थित हो तो लोहा और लकड़ी का समान ऊंचाई से अगर कोई वस्तु गिराइएगा तो लोहा को पहले पहुंचेगा और लकड़ी बाद में पहुंचेगा। वही हवा अगर नहीं रहेगा कि हवा के अनुपस्थिति में किसी ऊंचाई से लकड़ी और लोहे का कोई पार्ट गिराइएगा तो दोनों समान स्थिति में नीचे पहुंचेगा। हवा के अनुपस्थिति में दोनों समान स्थिति में पहुंचेगा और हवा रहने पर वो लोहा पहले पहुंचेगा। एक जूल बराबर होता है, एक जूल बराबर होता है दस के पावर सात अर्ग। एक न्यूटन बराबर होता है दस के पावर पाँच डाइन। जो न्यूटन है ये बल का एसआई मात्रक है और डाइन हो जाएगा सीजीएस मात्रक। जैसे कि जूल का जूल हो गया कार्य और ऊर्जा का एसआई मात्रक और जो अर्ग जो है ये सीजीएस मात्रक हो जाएगा। एक ग्राम वसा से कितना कैलोरी ऊर्जा मिलता है? एक ग्राम वसा से नौ किलो कैलोरी ऊर्जा मिलता है। आगे देखेंगे दस नंबर हो जाएगा। गतिज ऊर्जा का समीकरण बताना है तो one by two M V square हो जाएगा और स्थितिज ऊर्जा के समीकरण कहेगा तो एम जी एच हो जाएगा। गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये दिए थे न्यूटन। और आर्यभट्ट ने जीरो यानी कि शून्य के खोज किए थे। प्रकाश के विद्युत प्रवाह के खोज किए थे आइंस्टीन और इनको नोबेल पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ इक्कीस में। रामानुजन ये भारतीय मैथमेटिक्स के जनक माने जाते हैं। शक्ति का एसआई मात्रक कहेगा क्या है? शक्ति का एसआई मात्रक हो जाएगा वाट। और कार्य ऊर्जा का मात्रक कहेगा, कार्य और ऊर्जा के मात्रक हो जाएगा जूल और सीजीएस मात्रक हो जाएगा अर्ग। और किलोवाट घंटा भी, किलोवाट में घंटा लग जाएगा तो ये भी ऊर्जा का मात्रक हो जाएगा। आगे देखेंगे तेरह नंबर है, एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है? तो ये होता है तीन पॉइंट छः गुणे दस के पावर छः जूल के। एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है? तीन पॉइंट छः गुणे दस के पावर छः जूल के बराबर होता है। किलोवाट घंटा किसका एसआई मात्रक है? तो ऊर्जा का। गुरुत्वाकर्षण के सर्वाधिक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये दिए थे न्यूटन ने। लेंज का नियम का परिणाम क्या है? तो लेंज का जो नियम है ये ऊर्जा के संरक्षण पर आधारित है, ऊर्जा के संरक्षण पर कार्य करता है। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा नाभि, नाभिक के कहेगा खोज किसने किया था? तो रदरफोर्ड किए थे। और जड़त्व के नियम किसने दिया था? तो गैलीलियो। और गति के नियम दिए थे न्यूटन। उपग्रहों की चाल किस पर निर्भर करती है? उपग्रह के जो चाल है ये निर्भर करता है द्रव्यमान पर। घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन होता है। ताप का एसआई मात्रा कहेगा तो केल्विन हो जाएगा। ग्रहों के गति के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? ग्रहों के गति का प्रतिपादन किए थे केपलर ने। जीव विज्ञान के पिता कहा जाता है अरस्तु को। और गति के नियम दिए थे न्यूटन। नाभिक के खोज रदरफोर्ड ने किए थे। आगे देखेंगे सत्रह नंबर हो जाएगा।
एक अश्व शक्ति बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट। स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा के योग को यांत्रिक ऊर्जा कहा जाता है। स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा के योग को क्या कहते हैं? यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या है? जूल। ऊष्मा भी एक प्रकार का ऊर्जा ही है और इसका भी मात्रक जूल ही होता है। शक्ति के मात्रक कहेगा तो वाट हो जाएगा। आगे देखेंगे, दो पिंडों के बीच लगने वाला आकर्षण बल क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है गुरुत्वाकर्षण बल। घर्षण बल को हम लोग क्षयकारी बल भी कहते हैं। घर्षण बल को क्षयकारी बल भी कहा जाता है। सबसे कमजोर बल कहेगा तो गुरुत्वाकर्षण बल हो जाएगा और सबसे मजबूत बल हो जाएगा नाभिकीय बल। बल अघूर्ण क्या है? तो बल अघूर्ण हो जाएगा सदिश राशि। आगे देखेंगे, इक्कीस नंबर हो जाएगा, एक वाट बराबर होता है, वाट बराबर होता है जूल पर सेकेंड। किसी वस्तु का द्रव्यमान दुगना करने पर उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी? द्रव्यमान अगर दुगना कीजिएगा तो गतिज ऊर्जा दुगना ही होगा, क्योंकि एम पर कोई स्क्वायर नहीं है। वही वेग दुगना करने पर गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाती है। गुरुत्वीय त्वरण का यानी कि जी का मान होता है, गुरुत्वीय त्वरण छोटा जी के मान हो जाएगा नौ पॉइंट आठ मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और गुरुत्वीय त्वरण ये द्रव्यमान के आकार पर निर्भर नहीं करता है। बड़ा जी के मान कहेगा तो छः पॉइंट छः सात गुणे दस के पावर माइनस ग्यारह newton metre square पर के जी स्क्वायर हो जाता है। बड़ा जी के मान के कहेगा, बड़ा जी का मान छः पॉइंट छः सात गुणे दस के पावर माइनस ग्यारह, इसका मात्रक हो जाएगा newton metre square पर के जी स्क्वायर होता है। आगे देखेंगे चौबीस नंबर हो जाएगा, विद्युत ऊर्जा संयंत्रों की क्षमता किसमें प्रदर्शित की जाती है? तो ये प्रदर्शित किया जाता है मेगावाट में। और एक मेगावाट बराबर होता है दस के पावर छः मेगावाट या एक हज़ार किलोवाट, क्योंकि इसमें किलोवाट में एक हज़ार किलो छुपा रहता है और एक हज़ार इधर से दस के पावर छः हो जाएगा। कार्य का सीजीएस मात्रा कहेगा तो अर्ग हो जाएगा। एक जूल बराबर दस के पावर सात अर्ग होता है। ज्योति तीव्रता के मात्रा कैंडेला हो जाएगा और ज्योति फ्लक्स के मात्रा कहेगा तो ल्यूमेन हो जाएगा। डाइन किसका मात्रक है? तो ये डाइन बल का सीजीएस मात्रक है। आगे देखेंगे छब्बीस नंबर हो जाएगा, तनी हुई स्प्रिंग में होती है, तनी हुई स्प्रिंग में स्थितिज ऊर्जा होती है और स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा के योग को यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। और बंदूक के गोली में कौन सी ऊर्जा होती है? तो गतिज ऊर्जा होती है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरती हुई वस्तुओं का गुरुत्वीय जो त्वरण होता है ये होता है समान। शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरती हुई वस्तुओं का जो गुरुत्वीय त्वरण होता है समान होता है। ये बड़ा जी के मान होता है छः पॉइंट छः सात, छः पॉइंट ये क्वेश्चन में आता है छः पॉइंट छः सात गुणे दस के पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर और पर के जी स्क्वायर। और ये क्या है? तो ये अदिश राशि है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा, अट्ठाईस नंबर हो जाएगा, भूस्थिर उपग्रह की ऊंचाई कितनी होती है? भूस्थिर उपग्रह की ऊंचाई कहेगा तो छत्तीस हज़ार किलोमीटर होता है। और इसका परिक्रमण काल यानी कि आवर्तकाल कितना होता है? तो चौबीस घंटा का होता है। अगला क्वेश्चन वही है, भूस्थिर उपग्रहों का परिक्रमण काल होता है चौबीस घंटा का और कितने ऊंचाई पर होता है? तो छत्तीस हज़ार किलोमीटर के ऊंचाई पर होता है। आगे देखेंगे तीस नंबर हो जाएगा, कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? तो कृत्रिम जो उपग्रह होते हैं उनमें विद्युत ऊर्जा का स्रोत होता है सौर सेल। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है और ये ब्रह्मांड में सबसे अधिक पाया जाता है और इसे आवारा तत्व की संज्ञा भी दी गई है। ऑक्सीजन को प्राणवायु भी कहते हैं। नीचे आते समय यदि लिफ्ट की तार टूट जाए तो लिफ्ट में स्थित पिंड का भार क्या होगा? अगर लिफ्ट का तार टूट जाएगा तो उसमें स्थित पिंड का भार शून्य होगा। आगे देखेंगे बत्तीस नंबर है, किसी वस्तु में गति के कारण कार्य करने की क्षमता कहलाती है तो ये गतिज ऊर्जा कहलाती है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, चलती हुई रेलगाड़ी में बैठे व्यक्ति में होती है तो इसमें स्थितिज और गतिज ऊर्जा दोनों होता है। चलती हुई रेलगाड़ी में बैठे व्यक्ति होता है तो स्थितिज और गतिज ऊर्जा दोनों होता है। रेलगाड़ी हो चाहे कोई भी गाड़ी हो उसमें स्थितिज और गतिज ऊर्जा दोनों होगा। घर्षण बल द्वारा किया गया कार्य होता है धनात्मक होता है। घर्षण बल द्वारा किया गया कार्य जो होता है धनात्मक होता है। आगे देखेंगे, जब किसी वस्तु को पृथ्वी तल से कुछ ऊपर उठाया जाता है तो इसकी स्थितिज ऊर्जा क्या होगी? बढ़ जाएगी। उपग्रह के जो चाल है ये द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। उपग्रह के जो चाल है किस पर निर्भर नहीं करता है? तो द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। अभिकेंद्रीय बल द्वारा किया गया कार्य क्या होता है? अभिकेंद्रीय बल द्वारा किया गया कार्य जो होता है शून्य होता है और घर्षण द्वारा किया गया कार्य जो होता है धनात्मक होता है। आगे देखेंगे सैंतीस नंबर हो जाएगा, बांध बनाकर रोके गए जल की ऊर्जा में होती है। बांध बनाकर रोके गए जल की ऊर्जा में होती है स्थितिज ऊर्जा। किसी वस्तु पर किया गया कार्य किस पर निर्भर नहीं करता है? तो वस्तु के प्रारंभिक वेग पर। कार्य बराबर होता है बल गुणे विस्थापन और आवेग बराबर होता है बल गुणे समय। आवेग बराबर कहेगा तो बल गुणे समय हो जाएगा और कार्य बराबर होता है बल गुणे विस्थापन। आगे देखते हैं सेट नंबर चौदह के पहला क्वेश्चन हो जाएगा, पृथ्वी का पलायन वेग होता है मतलब कितना होता है? पृथ्वी का जो पलायन वेग होता है ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर सेकेंड होता है और सूर्य का पलायन वेग कहेगा तो बयालीस किलोमीटर पर सेकेंड हो जाएगा। चंद्रमा का पलायन वेग कहेगा तो दो पॉइंट तीन सात किलोमीटर पर सेकेंड हो जाएगा। जो पलायन वेग होता है वो कक्षीय वेग का अंदर रूट दो गुना होता है। पलायन वेग कक्षीय वेग का अंदर रूट दो गुना होता है।
अपेक्षित घनत्व किसमें किससे मापा जाता है? अपेक्षित घनत्व कहेगा तो हाइड्रोमीटर से मापा जाता है। वही अपेक्षित आर्द्रता कहेगा तो हाइग्रोमीटर से मापते हैं। दूध की शुद्धता मापते हैं लैक्टोमीटर से। समुद्र की गहराई मापना हो तो फैदोमीटर से मापते हैं। एक फैदोमीटर बराबर होता है कितना फीट? तो छः फीट होता है। और वह मीटर में कहेगा तो एक पॉइंट आठ मीटर होता है। एक फैदम बराबर छः फीट होता है, मीटर में कहेगा तो एक पॉइंट आठ मीटर होता है। आगे देखेंगे तीन नंबर हो जाएगा। द्रव्य का ताप बढ़ने पर पृष्ठ तनाव क्या होगा? द्रव्य का ताप बढ़ने पर पृष्ठ तनाव घटता है और वही अशुद्धि मिलाने पर पृष्ठ तनाव क्या होगा? बढ़ता है। द्रव्य का अगर आप ताप बढ़ाइएगा तो उसका पृष्ठ पृष्ठ तनाव घटता है और अशुद्धि मिलाइएगा तो पृष्ठ तनाव क्या होगा? बढ़ जाएगा। पृष्ठ तनाव के कारण क्या है? तो अणुओं के मध्य ससंजक बल हो जाएगा। पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक हो जाएगा न्यूटन पर मीटर। और पृष्ठ तनाव निर्भर करती है प्राकृतिक और ताप पर। वस्तु के प्रकृति और ताप पर निर्भर करता है पृष्ठ तनाव। जमने पर पानी के घनत्व क्या होता है? जमने पर पानी के जो घनत्व होता है घटता है और आयतन कहेगा तो बढ़ता है, क्योंकि जो घनत्व होता है आयतन का अनुक्रम अनुक्रम अनुपाती होता है, यानी कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है। आगे देखेंगे पाँच नंबर हो जाएगा। दाब किस पर निर्भर करता है? दाब निर्भर करता है क्षेत्रफल पर। दाब बराबर होता है बल बटे क्षेत्रफल। दाब अगर कम होने पर क्या होगा? दाब कम होने पर क्षेत्रफल अधिक होता है। सूर्य के लिए पलायन वेग का मान होता है, सूर्य के लिए पलायन वेग के मान कहेगा तो बयालीस किलोमीटर पर सेकेंड होता है। पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान हो जाएगा ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर सेकेंड और चंद्रमा के लिए पलायन वेग का मान होता है दो पॉइंट तीन सात किलोमीटर पर सेकेंड। आगे देखेंगे सात नंबर क्वेश्चन हो जाएगा। दूध से क्रीम निकालने पर उसका घनत्व क्या होगा? अगर दूध से क्रीम निकालेगा तो उसका घनत्व बढ़ जाएगा। जंग लगने पर लोहा के भार भी बढ़ जाता है। और दूध किसका उदाहरण है? इमल्सन या पायस का। दूध की शुद्धता किससे मापी जाती है? तो ये मापी जाती है लैक्टोमीटर से। और मैनोमीटर से गैसों का दाब मापा जाता है। बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब मापते हैं। घनत्व का एसआई मात्रा कहेगा तो किलोग्राम पर मीटर क्यूब होता है। घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन। आगे देखेंगे दस नंबर हो जाएगा। हाइड्रोमीटर एवं लैक्टोमीटर किस सिद्धांत पर कार्य करती है? हाइड्रोमीटर एवं लैक्टोमीटर कहेगा किस सिद्धांत पर कार्य करती है? तो ये प्लवन के सिद्धांत पर कार्य करता है। प्लवन के सिद्धांत किसने दिया था? आर्किमिडीज दिए थे और ये ग्रीस यानी कि यूनान के थे।
समुद्र में जो, समुद्र के अंदर जो जल शांत बहता है इसका कारण क्या है? तो बर्नौली के सिद्धांत है। समुद्री जल यानी कि अंदर शांत बहता है तो इसका कारण है बर्नौली का सिद्धांत। डॉपलर प्रभाव का संबंध हो जाएगा ध्वनि से। पास्कल के सिद्धांत पर हाइड्रोलिक जो ब्रेक है ये पास्कल के सिद्धांत पर कार्य करता है। आगे देखेंगे ग्यारह नंबर हो जाएगा, जब बर्फ शुद्ध जल में तैरती है तो उसका कितना भाग पानी के ऊपर रहता है? तो एक बटे दस भाग होता है। और जब बर्फ कहेगा जल में तैरती है तो उसका कितना भाग पानी के ऊपर रहता है? तो एक बटे दस भाग। बर्फ में नमक मिलाने पर उसके गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बर्फ में नमक मिलाने पर उसके गलनांक घटता है। समुद्र तल पर औसत वायु दाब कितना होता है? छिहत्तर सेंटीमीटर। वायुमंडलीय दाब मापते हैं बैरोमीटर से। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा तेरह नंबर, मात्रा बदलने पर किसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है? तो घनत्व में कोई परिवर्तन नहीं होता है जब आप मात्रा बदलिएगा। और इसमें दाब, आयतन, घनत्व और ऊर्जा ये सभी क्या है? तो अदिश राशि हैं। हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है? दो पॉइंट चार एक सात होता है। और हवा का वाष्प घनत्व कहेगा तो चौदह पॉइंट चार होता है। और हीरा का घनत्व कहेगा तो तीन पॉइंट पाँच दो होता है। आगे देखेंगे पंद्रह नंबर हो जाएगा, बैरोमीटर के पाठ्यांक का अचानक गिरना किसका संकेत है? अचानक गिरेगा तो आंधी तूफान आंधी तूफान आने का संकेत है। और धीरे धीरे नीचे अगर गिरेगा तो ये वर्षा होने का संकेत है। और जब धीरे धीरे ऊपर जाएगा तो मौसम साफ रहेगा। हवा का वाष्प घनत्व कहेगा तो चौदह पॉइंट चार होता है। आगे देखेंगे सत्रह नंबर हो जाएगा, बादल वायुमंडल में क्यों तैरते हैं? तो ये कम घनत्व के कारण बादल जो है वायुमंडल में तैरते हैं। वायुमंडल में सबसे अधिक पाया जाता है नाइट्रोजन अठहत्तर प्रतिशत, ऑक्सीजन इक्कीस प्रतिशत, helium zero point zero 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 पाँच प्रतिशत, पॉइंट के बाद तीन जीरो उसके बाद पाँच, नियॉन कहेगा तो जीरो पॉइंट जीरो जीरो दो प्रतिशत। आपेक्षिक आर्द्रता किससे मापी जाती है? आपेक्षिक आर्द्रता मापते हैं हाइग्रोमीटर से। और वही अपेक्षिक घनत्व कहेगा तो हाइड्रोमीटर हो जाएगा। वायुमंडलीय दाब मापते हैं बैरोमीटर से। ताप बढ़ने से क्या होता है? तो आर्द्रता बढ़ता है। ताप बढ़ने से आर्द्रता बढ़ता है। आगे देखेंगे उन्नीस नंबर हो जाएगा, वायुमंडलीय दाब की इकाई क्या है? वायुमंडलीय दाब की इकाई कहेगा तो बार हो जाएगा। पास्कल की इकाई किसका है? पास्कल जो है ये दाब का इकाई है। प्रदीप प्रदीप्त का एसआई मात्रक हो जाएगा लक्स। ज्योति फ्लक्स का एसआई मात्रक हो जाएगा ल्यूमेन। बैरोमीटर के पाठ्यांक धीरे धीरे गिरना किसका संकेत देता है? तो ये वर्षा का। और धीरे धीरे ऊपर चढ़ेगा तो मौसम साफ रहेगा और अचानक नीचे गिरेगा तो आंधी तूफान आएगा। आगे देखेंगे इक्कीस नंबर हो जाएगा, चंद्रमा के लिए पलायन वेग होता है दो पॉइंट तीन आठ या तीन सात किलोमीटर पर सेकेंड। सूर्य के लिए पलायन वेग हो जाएगा बयालीस किलोमीटर पर सेकेंड। पृथ्वी के लिए पलायन वेग ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर सेकेंड। पृष्ठ तनाव का मात्रक क्या होता है? तो न्यूटन पर मीटर होता है। जो लोहे की सुई पानी में तैरती है इसका कारण होता है पृष्ठ तनाव। पानी के जो सुई है, सॉरी लोहे के जो सुई है पानी में तैरती है तो इसका कारण क्या है? तो पृष्ठ तनाव है। आगे देखेंगे तेईस नंबर हो जाएगा, जमने पर पानी का आयतन क्या होगा? पानी जब जमता है तो उसका आयतन बढ़ता है और इसी इसी कारण पाइपलाइन जो ठंडे के दिन में क्या होता है, फट जाता है, क्योंकि जमने पर आयतन बढ़ेगा तो पाइपलाइन फट जाता है और उसका घनत्व कहेगा तो घनत्व घटता है। किसी सतह के एकाग्र क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को क्या कहते हैं? तो दाब कहते हैं। दाब बराबर होता है बल बटे क्षेत्रफल। जब झील से जब झील से पानी का बुलबुला ऊपर आएगा तो उसका आकार क्या होगा? बढ़ता है। जब झील से पानी का बुलबुला ऊपर आता है तो उसका आकार क्या होता है? तो बढ़ता है। पहाड़ी पर खाना पकाना कठिन होता है क्योंकि ऊपर जो है वायु दाब कम होता है और इसी कारण जो क्वथनांक है घट जाता है। आगे देखेंगे छब्बीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, दाब की बीमा है। दाब की बीमा आपको बताना है कि क्या है। तो दाब की बीमा होता है एम एल इनवर्स टी के पावर माइनस टू और एम मतलब दर्शाता है द्रव्यमान, एल एल का अर्थ हो जाएगा दूरी और टी बराबर होता है समय। जब एक गैस के पात्र में दबाव बढ़ाया जाता है तो उसका घनत्व क्या होगा? तो उसका घनत्व स्थिर रहेगा। जब एक गैस के पात्र में दबाव बढ़ाया जाता है तो उसका घनत्व क्या होगा? सॉरी उसका द्रव्यमान क्या होगा? तो उसका द्रव्यमान स्थिर रहेगा। और दाब जो है ये क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। दाब क्या करता है? तो क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। आगे देखेंगे अट्ठाईस नंबर हो जाएगा, जल का घनत्व अधिकतम तथा आयतन न्यूनतम होता है तो ये होता है चार डिग्री सेल्सियस पर, और जल का हिमांक बिंदु कहेगा तो जीरो डिग्री सेल्सियस पर होता है। पानी से भरे गिलास में बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, बर्फ पिघलने पर जल का स्तर क्या होगा? तो समान रहेगा। आगे देखेंगे तीस नंबर हो जाएगा, बैरोमीटर के पाठ्यांक का धीरे धीरे ऊपर चढ़ना किसका संकेत है? तो ये मौसम साफ रहेगा और धीरे धीरे नीचे आएगा तो वर्षा होगा, अचानक नीचे आएगा तो आंधी तूफान आएगा। पलायन वेग कक्षीय वेग का होता है, पलायन वेग कक्षीय वेग का अंदर उठ दोगुना होता है। आगे देखेंगे बत्तीस नंबर हो जाएगा, एक बार बराबर कितना होता है? एक बार बराबर होता है दस के पावर पाँच न्यूटन मीटर दस के पावर पाँच न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। साबुन का जो बुलबुला का दाब है ये वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। साबुन के बुलबुला का जो दाब होता है ये वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। द्रव्य में अघुलनशील अशुद्धि या नमक मिलाने पर द्रव्य का पृष्ठ तनाव क्या होता है? तो अशुद्धि मिलाने पर द्रव्य का पृष्ठ तनाव ये बढ़ता है और ताप बढ़ाने पर द्रव्य का पृष्ठ तनाव घटता है। आगे देखेंगे चौंतीस नंबर हो जाएगा, हीरा का अपेक्षिक घनत्व कितना होता है? तीन पॉइंट पाँच दो। और क्वथनांक कहेगा तो दो पॉइंट चार एक होता है। एक तैराक को समुद्री जल में तैरना आसान होता है क्योंकि समुद्री जल का घनत्व जो है अधिक होता है। समुद्र शांत करने के लिए, समुद्र जो है, समुद्र के लहर शांत करने के लिए उसमें तेल मिलाया जाता है क्योंकि पृष्ठ तनाव कम हो जाए। आगे देखेंगे टेस्ट नंबर पंद्रह का पहला क्वेश्चन हो जाएगा, वर्षा की बूंद गोलाकार होती है, इसका कारण है पृष्ठ तनाव। और जो शेविंग ब्रश है पानी से बाहर निकालने पर उसके बाल आपस में चिपकते हैं, इसका भी कारण हो जाता है पृष्ठ तनाव। पौधे के जड़ से, पौधे की जड़ से पानी को पर्णपत्ति की ओर पहुंचना ये किसका कारण है? तो कोशिकत्व का कारण है। पृथ्वी के गुरुत्व के कारण वस्तु क्या होता है? तो पृथ्वी जो अपने गुरुत्वाकर्षण के कारण ऊपर से गिरी हुई वस्तु को नीचे खींचती है। एक आदर्श तरल की श्यानता क्या होती है? तो शून्य होती है। एक आदर्श तरल की श्यानता शून्य होती है। और श्यानता को किसके किसके द्वारा मापते हैं? तो विस्कोमीटर से मापते हैं। आगे देखेंगे तीन नंबर हो जाएगा, प्रतिबल का मात्रक क्या होता है? तो ये होता है पास्कल। और ज्योति तीव्रता का मात्रक कहेगा तो कैंडेला हो जाएगा। ज्योति फ्लक्स का एसआई मात्रक हो जाएगा ल्यूमेन। और प्रदीप्त का मात्रक कहेगा तो लक्स हो जाएगा। लैंप की बत्ती में तेल किस कारण ऊपर चढ़ती है? तो इसका हो जाएगा कोशिकत्व के कारण। और पृष्ठ तनाव कहेगा, ये पृष्ठ तनाव का कारण क्या है? तो अणुओं के मध्य लगने वाला ससंजक बल ये पृष्ठ तनाव का कारण है। अणुओं के मध्य लगने वाला ससंजक बल पृष्ठ तनाव का कारण है। जल में कहेगा, जल की क्या होती है? तो श्यानता जो होती है जल का अधिक होता है और गैस का कम होता है। गैस के अपेक्षा जल में श्यानता अधिक होती है। आगे देखेंगे पाँच नंबर हो जाएगा, जल से निकलने पर शेविंग ब्रश के बाल आपस में किस कारण चिपक जाते हैं? तो इसका कारण है पृष्ठ तनाव। श्यानता का ऐसा ही मात्रा कहेगा तो पॉइज हो जाएगा। और पेपर जो पेपर स्याही सोख लेता है तो इसका कारण क्या है? तो कोशिकत्व। प्रत्यास्थता का कारण क्या है? कोई भी वस्तु हो उस पर बाहरी जब बल लगाया जाता है तो अपना क्षेत्र जो है रूप दोनों बदलता है और जब छोड़ने के बाद वो अपने जो पहले रूप है उसमें आ जाता है, उसे प्रत्यास्थता कहते हैं। समुद्र में लहरों को शांत करने के लिए उनके ऊपर तेल क्यों डाला जाता है? क्योंकि पृष्ठ तनाव को कम करने के लिए, जिससे लहर क्या हो कम हो जाए। आगे देखेंगे सात नंबर हो जाएगा, श्यानता की इकाई क्या है? तो ये हो जाएगा पॉइज। और दाब का इकाई हो जाएगा पास्कल। ज्योति तीव्रता का इकाई मात्रक हो जाएगा कैंडेला। आठ नंबर है, पानी की बूंदे का तैलीय पृष्ठों पर न चिपकने का कारण क्या है? पानी के जो बूंद है तैलीय पृष्ठों पर नहीं चिपकते हैं तो इसका कारण हो जाएगा आसंजक बल का अभाव। आसंजक बल का जो होता है अभाव होता है।
जो बोर्ड पर हम लोग लिखते हैं ब्लैक बोर्ड पर, तो जो अक्षर उभरता है इसका कारण भी हो जाएगा असंजक बल। आगे देखेंगे नौ नंबर है, एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल क्या कहलाता है? तो ये हो जाएगा प्रतिबल। इसका मात्रा कहेगा तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है। ताप बढ़ने पर गैस की सांद्रता क्या होगी? बढ़ेगी और द्रव्य की सांद्रता घटेगी। ये सब ये सब क्वेश्चन आने वाला है तो ये सब याद कर लीजिएगा। ताप बढ़ने पर गैस की सांद्रता क्या होती है? तो बढ़ती है और द्रव्य की सांद्रता घटती है। और सांद्रता किससे मापते हैं? तो विस्कोमीटर से। ग्यारह नंबर हो जाएगा, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर ध्वनि की आवृत्ति क्या होगी? तो समान रहेगी। आगे देखेंगे बारह नंबर है, सेकेंडरी लोलक का आवर्तकाल होता है दो सेकेंड का, और जो आवर्तकाल है ये द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा तेरह नंबर है, कमानीदार तुलना किस सिद्धांत पर कार्य करती है? तो हुक के नियम पर। पास्कल के नियम पर कौन सा कार्य करता है? तो हाइड्रो हाइड्रोलिक ब्रेक। आवृत्ति का एसआई मात्रा कहेगा तो हर्ट्ज हो जाएगा। और ध्वनि का किसमें मापते हैं? तो डेसिबल में। द्रव्य के प्रवाह की गति को किससे मापा जाता है? तो द्रव्य के प्रवाह की गति को मापते हैं वेंचुरीमीटर से। और संयता को किसके मापते हैं? तो विस्कोमीटर से। एनीमोमीटर से मापते हैं पवन के गति या वेग। आगे देखेंगे सोलह नंबर हो जाएगा, किसी तरल की संयता का मापन किससे किया जाता है? तो ये किया जाता है विस्कोमीटर से। और टैकोमीटर से किसी वस्तु का चाल मापते हैं। वेंचुरीमीटर से पानी के बहाव के दर मापते हैं। एनीमोमीटर से पवन का वेग मापते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, लोलक का आवर्तकाल किस पर निर्भर करता है? लोलक के लंबाई पर निर्भर करता है। लंबाई बढ़ाने पर आवर्तकाल बढ़ जाता है, घटाने पर घट जाता है। डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है ध्वनि से। उन्नीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, आवर्तकाल किस पर निर्भर नहीं करता है? तो ये द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। और कहेगा किस पर निर्भर करता है? तो लंबाई पर निर्भर करता है। बुनसन जो है, बुनसेन बर्नर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये बर्नौली के सिद्धांत पर कार्य करता है। और बर्नौली का सिद्धांत कहता है कि जहाँ पर द्रव्य का वेग अधिक होगा वहाँ पर दाब कम होगा। बर्नौली के सिद्धांत कहता है कि जहाँ पर द्रव्य का वेग अधिक होगा वहाँ पर दाब कम होगा। चार्ल्स का नियम क्या है? स्थिर दाब पर गैस का जो आयतन है तापमान के समानु का जो है ये समानुपाती होता है। स्थिर दाब पर गैस का आयतन तापमान का समानुपाती होता है।
इक्कीस नंबर है, जब कोई जहाज नदी से सागर में घुसता है तो वह क्या होता है? तो वह कुछ ऊपर उठता है। जब कोई जहाज नदी से सागर में घुसता है तो वह कुछ ऊपर उठ जाता है। आर्किमिडीज के नियम के अनुसार वस्तु जो है अपने भार के बराबर पानी अगर नहीं हटाएगी तो वह पानी में अंदर डूब जाएगी, और वस्तु अपने भार के बराबर अगर पानी हटाती है तो वह तैरती रहेगी। आगे देखेंगे बाईस नंबर हो जाएगा, बर्नौली प्रमेय आधारित है तो ये आधारित है ऊर्जा के संरक्षण पर। बर्नौली का जो प्रमेय है ये ऊर्जा के संरक्षण पर आधारित है और इसी कारण जो समुद्र का गहरा पानी है ये शांत बहता है। आगे देखेंगे तेईस नंबर हो जाएगा, वायुयान कार्य करता है तो बर्नौली के सिद्धांत पर। वायुयान जो कार्य करता है बर्नौली के सिद्धांत पर, और पानी के जहाज कार्य करता है आर्किमिडीज के सिद्धांत पर। पास्कल के नियम पर हाइड्रोक्लोरिक ब्रेक कार्य करता है। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा चौबीस नंबर है, ऑटोमोबाइल का हाइड्रोक्लोरिक ब्रेक किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो पास्कल के नियम पर। बर्नौली के सिद्धांत पर आंधी आने पर जो छप्पर उड़ते हैं यह बर्नौली का इसमें सिद्धांत कार्य करता है। आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या है? तो पिंड का जो घनत्व है द्रव से कम होना चाहिए। जो पिंड है ये उसका घनत्व द्रव से कम होना चाहिए तभी तैरेगा। पच्चीस नंबर हो जाएगा, पृष्ठ तनाव किसके कारण पैदा होता है? तो अणुओं के बीच ससंजक बल के कारण पृष्ठ तनाव पैदा होता है। और अणुओं के बीच असंजक बल क्या है? तो जो हम लोग ब्लैक बोर्ड पर लिखते हैं इसका जो अक्षर है उभरता है, इसका कारण हो जाएगा असंजक बल। छब्बीस नंबर हो जाएगा, झूले पर एक व्यक्ति का स्थान पर दो व्यक्ति बैठ जाए तो आवर्तकाल क्या होगा? एक व्यक्ति का स्थान पर दो व्यक्ति बैठेंगे तो आवर्तकाल अपवर्तित रहेगा। वही व्यक्ति जब खड़ा हो जाता है तो आवर्तकाल घट जाता है। आगे देखेंगे सत्ताईस नंबर हो जाएगा, प्रतिबल और विकृति का अनुपात कहलाता है यंग प्रत्यास्थता गुणांक। प्रतिबल और विकृति का अनुपात क्या कहलाता है? तो यंग प्रत्यास्थता गुणांक कहलाता है। प्रत्यास्थता या यंग प्रत्यास्थता गुणांक की मात्रा कहेगा तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर हो जाएगा। ब्लैक बोर्ड पर चौक से लिखने पर किस कारण अक्षर उभर कर आते हैं? तो ये हो जाएगा असंजक बल। आगे देखेंगे उनतीस नंबर हो जाएगा, केश नली में किसी द्रव्य का चढ़ना या उतरना किस पर निर्भर करता है? तो ये निर्भर करता है त्रिज्या पर। केश नली में किसी द्रव्य का चढ़ना या उतरना किस पर निर्भर कहेगा करता है? तो त्रिज्या पर। और इसका कारण क्या है? तो कोशिकत्व क्रिया। लोलक का आवर्तकाल किस पर निर्भर करता है? तो लंबाई पे। गर्मी के दिन में क्या होता है कि लंबाई बढ़ जाता है, जिसके कारण आवर्तकाल बढ़ता है, तो जो घड़ी की सुई है ये सुस्त हो जाती है।
आगे देखेंगे इकतीस नंबर हो जाएगा, लोलक की लंबाई बढ़ने पर आवर्तकाल बढ़ जाता है। द्रव्यों की तुलना में गैस की संयता क्या होती है? तो कम होती है। और संयता किसका गुण है? तो द्रव्य और गैस का, जो कि ठोस में नहीं होता है। आगे देखेंगे तैंतीस नंबर हो जाएगा, आंधी आने पर छप्पर का उड़ना किसका सिद्धांत पर आधारित है? तो ये बर्नौली के सिद्धांत पर। आगे देख लेंगे चौंतीस नंबर हो जाएगा, एक ही पदार्थ के अणुओं के मध्य लगने वाला आकर्षण बल कहलाता है ससंजक बल। एक ही पदार्थ के अणुओं के मध्य लगने वाला आकर्षण बल ससंजक बल कहलाता है, लेकिन विभिन्न पदार्थ के अणुओं के मध्य लगने वाले आकर्षण बल को क्या कहते हैं? आसंजक बल। जब विभिन्न पदार्थ रहेगा तो वहाँ हो जाएगा आसंजक बल, और जो सेम रहेगा यानी कि एक ही पदार्थ तो ससंजक बल। ध्वनि तरंगे होती है, ध्वनि तरंगे क्या होती है? तो ध्वनि तरंगे होती है अनुदैर्ध्य तरंग। जो अनुप्रस्थ तरंग है ये प्रकाश तरंग है। प्रकाश तरंग या विद्युत चुंबकीय तरंग होता है अनुप्रस्थ तरंग। अनुप्रस्थ तरंग जो है ये ध्रुवण हो सकता है, लेकिन ध्वनि तरंग जो है ध्रुवण नहीं हो सकता है। ध्वनि तरंग निर्वात में यात्रा नहीं कर सकती है। ध्वनि तरंगे सबसे तेज चलती है ठोस में, उसके बाद कहेगा तो द्रव्य में, उसके बाद न्यूनतम चलता है गैस में। पाराध्वनिक चाल की जो मैक संख्या होता है, पाराध्वनिक चाल के मैक संख्या एक से अधिक होता है। वही अति पाराध्वनिक चाल के मैक संख्या पाँच से अधिक होता है। दो नंबर क्वेश्चन देखेंगे, और ध्वनि जो है ये ध्वनि तरंगें चलती है तो लंबवत चलती है। दो नंबर हो जाएगा, ध्वनि का अध्ययन क्या कहलाता है? ध्वनि का अध्ययन को एकॉस्टिक्स कहते हैं। डॉपलर प्रभाव का कहेगा संबंध किससे हो जाएगा? डॉपलर प्रभाव का संबंध हो जाएगा ध्वनि से। कौन कहे किस गैस में ध्वनि सबसे तेज चलती है? तो हाइड्रोजन गैस कहेगा, हाइड्रोजन गैस में सबसे तेज ध्वनि चलती है। और एम्पलीफायर का प्रयोग कहाँ करते हैं? तो जो डीजे साउंड का मशीन रहता है उसे एम्पलीफायर कहते हैं। आगे देखेंगे तीन नंबर हो जाएगा, हवा में ध्वनि का वेग कितना होता है? हवा में ध्वनि का वेग कहेगा तो तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकेंड होता है। वही मील पर घंटा में कहेगा तो सात सौ साठ मील पर घंटा हो जाएगा। चार नंबर क्वेश्चन है, जब लोलक की लंबाई चौगुनी की जाती है तो उसकी उसकी आवर्तकाल कितना गुना बढ़ेगा? तो उसकी आवर्तकाल कितना दो गुना हो जाएगा। जब लोलक की लंबाई चौगुनी की जाती है तो उसका आवर्तकाल दो गुना हो जाता है। लंबाई का आवर्तकाल कितना है? तो अंदर टू गुना होता है। श्रव्य तरंगे की जो आवृत्ति होती है, श्रव्य तरंगे की आवृत्ति होता है बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच में, जो कि मनुष्य सुनते हैं, जो कि हम लोग सुनते हैं उसे श्रव्य तरंग कहते हैं, जिसका तरंग दैर्ध्य परास कहेगा तो बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज तक होता है। वही अश्रव्य कहेगा तो इसका होता है बीस हर्ट्ज से कम, और पराश्रव्य कहेगा तो इसका होता है बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक।
सामान्य बातचीत के लिए कितना ध्वनि डेसिबल का प्रयोग करता है, यानी कि उसका डेसिबल कितना होता है, सामान्य बातचीत में तीस से चालीस डेसिबल होता है। छः नंबर हो जाएगा, ध्वनि तरंगे किसमें संचरण नहीं कर सकती है? ध्वनि जो तरंगे है निर्वात में संचरण नहीं कर सकती है, यानी कि निर्वात में यात्रा नहीं कर सकती है। सर्वाधिक होता है ठोस में। और जो डब्ल्यू एच है उसके डब्ल्यू एच ओ ओ है उसके अनुसार जो सही डेसिबल है ध्वनि का वो हो जाएगा पैंतालीस डेसिबल। जो मानक क्षमता है डेसिबल का ध्वनि का वो हो जाएगा पैंतालीस डेसिबल डब्ल्यू एच ओ के अनुसार। डब्ल्यू एच ओ के मुख्यालय कहेगा तो जेनेवा स्विट्जरलैंड हो जाएगा और इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ अड़तालीस में। ठोस में ध्वनि के चाल जो होता है अधिक होता है और गैस कहेगा तो हाइड्रो गैस में तो न्यूनतम होता है, लेकिन गैसों में कहेगा तो किसमें अधिक होता है तो हाइड्रोजन में, हाइड्रोजन गैस में अधिक होता है, केवल गैस में कहेगा तो वैसे ठोस में अधिक होता है। आगे देखेंगे ध्वनि की तीव्रता ध्वनि की तीव्रता का मात्रक क्या है तो ये हो जाएगा डेसिबल। आवृत्ति के मात्रक कहेगा तो हर्ट्ज हो जाएगा। प्रदीप्त के मात्रक हो जाएगा लक्स। आठ नंबर देखेंगे, साधारण बातचीत के ध्वनि की तीव्रता होती है, साधारण बातचीत के ध्वनि की जो तीव्रता होती है तीस से चालीस डेसिबल होता है। और तेज बातचीत का ध्वनि का तीव्रता होता है पचास से साठ डेसिबल। और पंचानवे डेसिबल से ऊपर के ध्वनि हम लोग मनुष्य नहीं सुन सकता है। आगे देखेंगे नौ नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, पराबैंगनी किरण की खोज किसने किया था? पराबैंगनी किरण के खोज किए थे जोहान रिटर ने। और पराबैंगनी किरण ये सूर्य से निकली हानिकारक किरण है जिसे ओजोन परत सोख लेता है। दृश्य किरण के खोज किसने किया था? तो न्यूटन किए थे। कॉस्मिक किरण के खोज किए थे जोहान विक्टर। और अवरक्त किरण कहेगा तो विलियम हर्शल किए थे। कॉस्मिक किरण के खोज किए थे जोहान विक्टर और अवरक्त किरण के खोज किए थे विलियम हर्शल। अल्फा किरण के कहेगा तो रदरफोर्ड किए थे। विद्युत चुंबकीय तरंगे होती है तो ये होती है अनुप्रस्थ और ध्वनि तरंगे होती है अनुदैर्ध्य। एक्स किरण, गामा किरण और अवरक्त किरण ये तीनों क्या है तो ये तीनों अनुप्रस्थ यानी कि ये तीनों क्या है तो विद्युत चुंबकीय तरंगे है। एक्स किरण, गामा किरण और अवरक्त किरण ये सभी विद्युत चुंबकीय तरंग है। ग्यारह नंबर देखेंगे, सोनार तकनीक किसका उपयोग होता है? सोनार तकनीक में कह रहा है किसका उपयोग होता है तो सोनार तकनीक में पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग किया जाता है। और सोनार किसके द्वारा प्रयोग किया जाता है तो सोनार नौ साल जो, जो नौ, नौ संचालक होते हैं उनके द्वारा सोनार का उपयोग किया जाता है, जो समुद्र में किसी वस्तु डूब जाए तो उसे खोजने के लिए, और उसमें सोनार में पराश्रव्य तरंग का प्रयोग होता है। बारह नंबर हो जाएगा, प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए तो ये होना चाहिए सत्रह मीटर। प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच न्यूनतम दूरी कितना होना चाहिए तो ये हो जाएगा सत्रह मीटर।
स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप जो कार्य करता है ये कार्य करता है ध्वनि के परावर्तन पर, और पेरिस्कोप कार्य करता है प्रकाश के परावर्तन पर। स्टेथोस्कोप कार्य करता है क्या चीज पर? ध्वनि के परावर्तन पर, और पेरिस्कोप कहेगा तो प्रकाश के परावर्तन पर कार्य करता है। प्रतिध्वनि का कारण क्या हो जाएगा? तो प्रतिध्वनि के कारण हो जाएगा ध्वनि का परावर्तन। प्रतिध्वनि किसके कारण होता, उत्पन्न होता है? तो ये ध्वनि तरंग का परावर्तन के कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न होता है। आगे देख लेंगे, अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर हो जाएगा, तरंगदैर्ध्य का एसआई मात्रक क्या है? तो तरंगदैर्ध्य का एसआई मात्रक एंगस्ट्रॉम या मीटर होता है। एक एंगस्ट्रॉम बराबर दस के पावर माइनस दस मीटर होता है। समय के मात्रक कहेगा तो सेकेंड हो जाएगा। आवृत्ति के हर्ट्ज हो जाएगा। चौदह नंबर है, डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है ध्वनि से, और इसी के कारण रेलवे जो है, रेल पास जो रेल है वो पास आती है तो इसका सीटी का आवृत्ति क्या होता है? तो बढ़ जाता है। डॉपलर प्रभाव के का-, कारण पास आती हुई रेलगाड़ी के जो सीटी का आवृत्ति है बढ़ जाता है। ताप का एसआई मात्रक कहेगा तो केल्विन हो जाएगा। वेग का एसआई मात्रक मीटर पर सेकेंड होता है। आगे देखेंगे पंद्रह नंबर, कान पर ध्वनि का प्रभाव कितने समय तक रहता है? तो एक बटे दस सेकेंड तक। वही आँख पर जो प्रतिबिंब बनता है वो भी बनता है एक बटे दस सेकेंड तक। और बर्फ जो पानी में तैरता है तो उसका तैरता हुआ भाग एक बटे दस, एक ब-, दस भाग में एक भाग पानी पर तैरता है। सोलह नंबर देखेंगे, ध्वनि के तारतम्य किस पर निर्भर करता है? ध्वनि के तारतम्य निर्भर करता है आवृत्ति पर। और ध्वनि के जो प्रबलता किस पर निर्भर निर्भर करता है? तो आयाम पर। ध्वनि के तारतम्य निर्भर करता है आवृत्ति पर और ध्वनि के प्रबलता निर्भर करता है आयाम पर। प्रकाश का रंग किसके द्वारा निर्धारण किया जाता है? प्रकाश का रंग का निर्धारण होता है तरंग दैर्ध्य द्वारा। सत्रह नंबर हो जाएगा, किसकी तरंग तरंग लंबाई सबसे अधिक होती है? किसकी तरंग लंबाई सबसे अधिक होती है? तो रेडियो तरंग के तरंग लंबाई अधिक होती है। उसके बाद होता है सूक्ष्म तरंग का, उसके बाद कहेगा तो इंफ्रारेड यानी कि अवरक्त तरंग का, उसके बाद हो जाएगा दृश्य तरंग, उसके बाद हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा एक्स किरण के, उसके बाद पराबैंगनी किरण के। ये क्या है? सबसे अधिक कहेगा तरंग लंबाई किसका है? तो रेडियो तरंग का, उसके बाद सूक्ष्म तरंग, उसके बाद अवरक्त तरंग, उसके बाद हो जाएगा दृश्य तरंग, उसके बाद हो जाएगा पराबैंगनी तरंग, उसके बाद एक्स किरण या एक्स तरंग। और जिसका तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होगा उसका आवृत्ति सबसे कम होगा, यानी कि रेडियो, रेडियो तरंगे का जो तरंग लंबाई है सबसे अधिक है और इसका आवृत्ति क्या होगा? तो सबसे कम होगा। अठारह नंबर देखेंगे, किस माध्यम से ध्वनि का चाल अधिक होता है? तो ठोस माध्यम में ध्वनि का जो चाल है अधिक होता है, उसके बाद द्रव्य में होता है, उसके बाद गैस में।
और निर्वात में ध्वनि यात्रा नहीं कर सकती है। और निर्वात में प्रकाश के चाल कहेगा तो तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड होता है। आगे देखेंगे, कॉस्मिक किरण होती है, कॉस्मिक किरण आवेशित कण होता है और इसका खोज किए थे विक्टर हेस। बीस नंबर हो जाएगा, दूरसंचार के लिए प्रयुक्त तरंग कौन सी है? दूरसंचार में सूक्ष्म तरंग का प्रयोग किया जाता है, माइक्रोवेव का। और फोटोग्राफी में रात्रि में फोटोग्राफी या धुंध के समय फोटोग्राफी में इंफ्रारेड का प्रयोग किया जाता है। और अल्ट्रावायलेट जो है, अल्ट्रावायलेट ये निकलता है सूर्य से, जो कि हानिकारक किरण है और इसे ओजोन परत सोख लेती है। आगे देखेंगे, इक्कीस नंबर हो जाएगा, ध्वनि तरंगे गमन करती है तो ये ध्वनि तरंग लंबवत गमन करती है। ध्वनि तरंग कहेगा किस पर निर्भर करती है तो माध्यम के प्रत्यास्थता तथा घनत्व पर ध्वनि तरंग निर्भर करती है। ध्वनि तरंगें निर्भर करती है माध्यम के प्रत्यास्थता तथा घनत्व पर। बाईस नंबर हो जाएगा, प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? प्रकाश तरंगे अनुप्रस्थ तरंग है, या इसे कह सकते हैं जल तरंगे, ध्वनि अनुदैर्ध्य है। आगे देखेंगे तेईस नंबर हो जाएगा, पराश्रव्य पराश्रव्य ध्वनियों की आवृत्ति होती है तो ये होता है बीस हजार हर्ट्ज से अधिक, जिसे कुत्ता बिल्ली सुन, ये कुत्ता बिल्ली सुन सकते हैं। और मनुष्य जो तरंगे सुनते हैं वो हो जाता है श्रव्य तरंग, जिसका तरंगदैर्ध्य परास हो जाए हो जाएगा बीस हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज तक। चौबीस नंबर हो जाएगा, एक्स किरणों की खोज किसने की? एक्स किरण के खोज किए थे रोंटजन ने। और दीर्घ रेडियो तरंग के खोज किसने किया था? मार्कोनी। दीर्घ रेडियो तरंग के खोज किए थे मार्कोनी। और रक्त तरंग के खोज किए थे विलियम हर्शेल। और दृश्य तरंग के खोज किए थे या किरण के तो न्यूटन किए थे। जल के शोधन में कीटाणु को नष्ट करने के लिए कौन सा तरंग या किरण का प्रयोग किया जाता है? जल शोधन में कीटाणु को नष्ट करने के लिए पराबैंगनी किरण का प्रयोग किया जाता है। आगे देख लेंगे, पच्चीस नंबर हो जाएगा, कोई लड़की झूला झूलते खड़ी हो जाए तो उसका आवर्तकाल क्या होगा? कोई लड़की झूला झूल रही है, जब वो खड़ी हो जाएगी तो उसका आवर्तकाल घटेगा। और कोई लड़की झूला झूल रही है और उसके स्थान पर एक और लड़की बढ़ जाएगी तो यह क्या होगा? तो अपवर्तित रहेगा। एक के स्थान पर दो आ जाएगी तो उसका आवर्तकाल अपवर्तित रहेगा, लेकिन खड़ा होने पर क्या होगा? घट जाएगा। लोलक घड़ियाँ गर्मी में क्यों सुस्त हो जाती है? तो इसका कारण है गर्मी में लोलक की लंबाई बढ़ जाती है, जिसके कारण आवर्तकाल भी बढ़ जाता है, उसी कारण गर्मी में घड़ी सुस्त हो जाती है। आगे देखेंगे सत्ताईस नंबर हो जाएगा, किसी लोलक की लंबाई चार गुना बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल कितना गुना बढ़ेगा? तो दो गुना बढ़ेगा, क्योंकि अंडर रूट टू गुना होता है। ध्वनि तरंगे किस कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करते हैं? तो ये परावर्तन के कारण ध्वनि तरंगे प्रतिध्वनि उतर उत्पन्न करते हैं। पानी में डूबी हुई छड़, पानी में डूबी हुई जो छड़ी है टेढ़ा दिखाई देता है, इसका कारण हो जाएगा अपवर्तन। या पानी में बाल्टी में रखा हुआ जो सिक्का होता है थोड़ा ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है, इसका भी कारण हो जाएगा अपवर्तन। उनतीस नंबर हो जाएगा, विद्युत चुंबकीय तरंग बनी होती है, तो ये बनी होती है फोटोन की। विद्युत चुंबकीय तरंग है ये फोटोन की बनी होती है। और वायु में अगर ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ेगा तो ध्वनि के चाल कितना बढ़ेगा? अगर वायु में ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ेगा तो ध्वनि के चाल जीरो पॉइंट छः एक मीटर सेकेंड बढ़ जाएगा, क्योंकि ताप के बढ़ने पर ध्वनि के चाल में वृद्धि होता है। हमारा कान सुन सकता है, तो हमारा कान जो सुन सकता है वो श्रव्य तरंगे सुनता है, जो कि बीस हर्ट्ज से लेकर बीस हज़ार हर्ट्ज तक के बीच में होता है। और श्रव्य तरंग होता है इसका परास हो जाएगा बीस हर्ट्ज से कम, और पराश्रव्य तरंगों का परास हो जाएगा बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक। विद्युत चुंबकीय तरंग की अवधारणा किसने दिया था? विद्युत चुंबकीय तरंग का अवधारणा दिए थे मैक्सवेल ने। आगे देखेंगे इकतीस नंबर हो जाएगा, पास आती हुई रेलगाड़ी की सीटी आवृत्ति किस कारण बढ़ जाती है? तो ये बढ़ जाती है डॉपलर प्रभाव के कारण। और जो आकाशीय पिंड का वेग ज्ञात करते हैं इसमें डॉपलर प्रभाव का ही कारण होता है। जो आकाशीय पिंड का वेग ज्ञात करते हैं ये किससे ज्ञात करते हैं? तो डॉपलर प्रभाव से। जल में ध्वनि की चाल होती है, जल में ध्वनि की चाल हो जाएगा चौदह सौ तिरासी मीटर पर सेकेंड। समुद्री जल में ध्वनि की चाल कहेगा तो पंद्रह सौ तैंतीस मीटर पर सेकेंड। हवा में ध्वनि की चाल होता है तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकेंड। लोहा में कहेगा तो इक्यावन सौ तीस मीटर पर सेकेंड। हवा में हो जाएगा तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकेंड और सामान्य जल में चार चौदह सौ तिरासी मीटर पर सेकेंड। समुद्री जल में कहेगा तो पंद्रह सौ तैंतीस मीटर पर सेकेंड। लोहा में हो जाएगा इक्यावन सौ तीस मीटर पर सेकेंड। आगे देखेंगे तैंतीस नंबर है, ध्वनि की चाल किस माध्यम में न्यूनतम होती है? तो ये गैस में न्यूनतम होती है। और प्रकाश का तरंग सिद्धांत कहेगा किसने दिया था? तो हाइगेंस दिए थे। और ध्वनि की चाल सर्वाधिक होता है ठोस में और निर्वात में यात्रा नहीं कर सकता है। एक एंगस्ट्रॉन बराबर होता है दस के पावर माइनस दस मीटर होता है। आगे देखेंगे एंगस्ट्रॉन किसका मात्रक है? एंगस्ट्रॉन तरंगदैर्ध्य का मात्रक है। आवृत्ति के मात्रक आएगा तो हर्ट्ज हो जाएगा, वेग के मात्रक होगा पर सेकेंड मीटर पर सेकेंड, दाब के हो जाएगा पास्कल। आगे देखेंगे टेस्ट पेपर सत्रह का पहला क्वेश्चन हो जाएगा, बर्फ की गलन की गुप्त ऊष्मा कितनी होती है? बर्फ की गलन की गुप्त ऊष्मा होता है अस्सी कैलोरी पर ग्राम। वही जल का वाष्पीकरण का गुप्त ऊष्मा कहेगा तो पाँच सौ छत्तीस कैलोरी पर ग्राम होता है। दो नंबर हो जाएगा, ताप का एसआई मात्रक क्या है? ताप का एसआई मात्रक हो जाएगा केल्विन और ऊष्मा के कहेगा तो सेल्सियस हो जाएगा। आगे देखेंगे तीन नंबर है, ताप बढ़ने पर आपेक्षिक आर्द्रता क्या होगा? ताप बढ़ने से आपेक्षिक आर्द्रता बढ़ती है। वही बरसात में क्या होगा? बरसात में जो आपेक्षिक आर्द्रता है ये घटती है। बरसात में आपेक्षिक आर्द्रता ये घट जाती है और ताप बढ़ने पर बढ़ती है। चार नंबर हो जाएगा, निर्वात में प्रकाश की चाल होती है तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड और कांच में प्रकाश के चाल कहेगा तो दो गुणे दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड। पाँच नंबर क्वेश्चन है, ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? ऊष्मा और विद्युत का सबसे अच्छा चालक हो जाएगा चांदी। और सोना क्या है? तो ये स्वतंत्र प्राकृतिक में जो है ये स्वतंत्र रूप में रहता है। तांबा के शत्रु कहेगा तो ये गंधक हो जाएगा। भविष्य के धातु कहेगा तो प्लेटिनियम हो जाएगा। भविष्य के धातु प्लेटिनियम। आगे देखेंगे, एक किलो कैलोरी ऊष्मा का मान होता है, एक किलो कैलोरी ऊष्मा के मान होता है चार पॉइंट टू गुणे दस के पावर तीन जूल। एक किलो कैलोरी ऊष्मा का मान होता है चार पॉइंट टू गुणे दस के पावर तीन जूल। और एक ग्राम वसा से कितना कैलोरी ऊर्जा मिलता है? एक ग्राम वसा से तीन पॉइंट तीन किलो कैलोरी ऊर्जा मिलता है। वाष्प की गुप्त ऊष्मा होती है, वाष्प की गुप्त ऊष्मा होती है पाँच सौ छत्तीस कैलोरी पर ग्राम। आगे देखेंगे, आठ नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है क्योंकि पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है, इसका कारण है कि पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है। प्रेशर कुकर के खोज किसने किया था? तो थॉमस पैपिन ने प्रेशर कुकर के खोज किए थे। और जो प्रेशर कुकर में खाना जल्दी बनता है इसका कारण है कि दाब बढ़ने के कारण इसका क्वथनांक क्या हो जाता है? तो बढ़ जाता है। नौ नंबर हो जाएगा, सूर्य के बाहरी सतह का ताप कितना होता है? तो ये होता है छः हज़ार केल्विन। और सूर्य में ऊर्जा का स्रोत है नाभिकीय संलयन, इसमें क्या होता है? हाइड्रोजन हीलियम में परिवर्तित हो जाता है। सूर्य के मध्य भाग के तापमान कहेगा तो पंद्रह मिलियन डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। आगे देखेंगे, दस नंबर है, पायरोमीटर का उपयोग किया जाता है, तो ये उपयोग किया जाता है ऊंचे ताप मापने के लिए। और इसका दूसरा नाम कहेगा तो विकिरण ताप मापी हो जाएगा। ग्यारह नंबर है, परम शून्य ताप का मान कितना होता है? तो ये होता है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। और इसी पे सभी गैस का जो आणविक तापमान है ये शून्य हो जाता है। आगे देखेंगे, बारह नंबर हो जाएगा, किस ताप पर फारेनहाइट और सेंटीग्रेड दोनों पैमाने के मान समान होता है? तो ये समान होता है माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस पर। और इसका ट्रिक, इसका सूत्र लिख लीजिएगा, C by five F minus बत्तीस बटे नौ होता है, इस पर रखने पर आ जाएगा। पानी का क्वथनांक होता है, पानी का क्वथनांक कहेगा तो ये हो जाएगा केल्विन में हो जाएगा तीन सौ तिहत्तर केल्विन, डिग्री सेल्सियस में हो जाएगा सौ डिग्री सेल्सियस और फारेनहाइट में कहेगा तो दो सौ बारह फारेनहाइट हो जाएगा। बोलोमीटर का उपयोग किसको मापने में किया जाता है? बोलोमीटर का उपयोग किया जाता है ऊष्मीय विकिरण मापने में। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन है, यहाँ कुछ ऑप्शन है देख लेते हैं। जल चक्र, जल चक्र क्या करता है? तो जल, जल चक्र जो उत्तरदायी है ये पौधे के वृद्धि में सहायता करता है। जल चक्र पौधे के वृद्धि में सहायता करता है। पंद्रह नंबर हो जाएगा, अपेक्षिक आर्द्रता का मापक क्या है? तो ये हो जाएगा हाइग्रोमीटर। और अपेक्षित घनत्व का मात्रा कहेगा तो हाइड्रोमीटर हो जाएगा। पायरोमीटर से क्या मापते हैं? तो ये मापते हैं ऊंचे ताप। आगे देखेंगे सोलह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक क्या होगा? तो बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक घट जाता है। वही नमक, अगर बर्फ में नमक मिलाने पर उसका गलनांक क्या होगा? तो उसका गलनांक भी घटता है। बर्फ पर दाब बढ़ाने से भी उसका गलनांक घटेगा और बर्फ में नमक मिलाने पर भी उसका गलनांक घटेगा। और एक गिलास पानी में बर्फ डाल दिया जाए तो उसका स्तर जो है क्या होगा? तो अपवर्तित रह जाएगा। सत्रह नंबर हो जाएगा, एम आर आई मशीन में किस तरंग का प्रयोग किया जाता है? तो चुंबकीय तरंग का प्रयोग किया जाता है एम आर आई मशीन में। चुंबकीय तरंग के मात्रा कहेगा तो एंगस्ट्रॉम हो जाएगा। हृदय के कंपन से कौन सी तरंग उत्पन्न होती है? हृदय के कंपन से उत्पन्न होती है अपश्रव्य तरंग। एम आर आई के फुल फॉर्म कहेगा तो मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग होता है। अठारह नंबर हो जाएगा, एक्स किरण के खोज कौन करते हैं? तो डॉक्टर। थर्म किसकी इकाई है? थर्म हो जाएगा ऊष्मा की इकाई। ताप के एसआई हो जाएगा केल्विन। दाब के इकाई होता है पास्कल। और कार्य ऊर्जा की इकाई क्या होता है? तो जूल होता है। आगे देखेंगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, एक ग्राम वाले पदार्थ का तापमान एक डिग्री सेल्सियस बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं विशिष्ट ऊष्मा। एक ग्राम वाले पदार्थ का तापमान एक डिग्री सेल्सियस बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहते हैं? तो विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। विशिष्ट ऊष्मा का एसआई मात्रा कहेगा तो जूल पर केजी पर केल्विन होता है। वही गुप्त ऊष्मा का एसआई मात्रक जूल पर केजी होता है। विशिष्ट ऊष्मा में क्या जुड़ जाता है? तो जूल पर केजी पर केल्विन इसमें जुड़ जाता है। वायु में जलवाष्प की मात्रा है, वायु में जलवाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहते हैं। और ऊष्मा भी एक प्रकार के क्या है? तो ऊर्जा है। और इसका एसआई मात्रक होता है थर्म जूल कैलोरी। प्रकाश का वेग अधिकतम होता है, प्रकाश का वेग अधिकतम होता है निर्वात में, तो तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है। कांच में प्रकाश के वेग कहेगा तो दो गुणे दस के पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है। ध्वनि के वेग अधिकतम कहेगा तो ठोस में होता है। आगे देख लेंगे बाईस नंबर हो जाएगा, प्रकाश के वेग सर्वप्रथम किसने मापा था? तो ये मापा था रोमर ने। कब? तो सोलह सौ छिहत्तर में। प्रकाश के विद्युत प्रभाव की खोज किसने किया था? आइंस्टीन ने। पारा कितना डिग्री सेल्सियस पर जमता है? पारा जमता है माइनस उनचालीस डिग्री सेल्सियस पर। और वही एल्कोहल कितना डिग्री सेल्सियस पर जमता है? माइनस एक सौ पंद्रह डिग्री सेल्सियस पर। इसी के कारण अति जो अति जो ठंडा प्रदेश होता है उसमें अल्कोहल तापमापी का प्रयोग किया जाता है। और पारा जमता है माइनस उनचालीस डिग्री सेल्सियस पर और इसका क्वथनांक कहेगा तो तीन सौ सत्तावन डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। चौबीस नंबर है, नमक मिलाने पर बर्फ का गलनांक क्या होगा? तो घट जाएगा। वही दाब बढ़ाने पर भी नमक का जो गलनांक है घटता है। आगे देखेंगे पच्चीस नंबर हो जाएगा, विशिष्ट ऊष्मा का एसआई मात्रक होता है। विशिष्ट ऊष्मा का एसआई मात्रक हो जाएगा जूल पर केजी पर केल्विन। और गुप्त ऊष्मा का एसआई मात्रक हो जाएगा जूल पर केजी। छब्बीस नंबर है, केल्विन पैमाने पर शुद्ध जल का क्वथनांक कितना होता है? केल्विन पैमाने पर शुद्ध जल का क्वथनांक होता है तीन सौ तिहत्तर केल्विन। और वही डिग्री सेल्सियस में कहेगा तो सौ डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, जल को जीरो जल को जीरो डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाए, जल को क्या किया जाता है? तो जीरो डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाए तो उसका आयतन क्या होगा? तो उसका आयतन पहले घटेगा और उसके बाद बढ़ेगा, पहले घटेगा उसके बाद बढ़ेगा। द्रव्य का पृष्ठ तनाव, द्रव्य का पृष्ठ तनाव अगर ताप बढ़ाइएगा तो उसका तापमान, ताप बढ़ाइएगा तो उसका पृष्ठ तनाव घटेगा। द्रव्य का पृष्ठ तनाव ताप बढ़ाने पर घटता है और उसमें अशुद्धि मिलाने पर बढ़ता है। अट्ठाईस नंबर हो जाएगा, ऊष्मा के संचरण की विधि है। ऊष्मा के संचरण की विधि कौन सी हो जाएगी? तो इसमें सभी हो जाएगा, संवहन, चालन और विकिरण। और जो चालन होता है ये ठोस और पारा में ऊष्मा जो संचरण होता है तो चालन विधि से होता है। ठोस और पारा में ऊष्मा का संचरण किस माध्यम से होता है? तो चालन माध्यम से। और वही वायुमंडल, वायुमंडल और केतली जो गर्म होते हैं तो ये संवहन विधि से गर्म होते हैं। और स्वच्छ आकाश के दिन में हमें ठंडा लगता है तो इसका कारण हो जाएगा विकिरण। धुंध के अपेक्षा जब स्वस्थ, जब स्वस्थ रहता है मौसम तो उसमें जो अधिक ठंडा लगता है तो इसका कारण हो जाएगा विकिरण। आगे देखेंगे उनतीस नंबर हो जाएगा, सभी गैस शून्य, सभी गैस जो है शून्य आयतन घेरती है कितना डिग्री सेल्सियस पे? तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पर। और माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस पर फारेनहाइट और डिग्री सेल्सियस का जो मान बराबर होता है ये माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस या फारेनहाइट पर होता है। तीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, पृथ्वी तक सूर्य की ऊष्मा पहुंचती है, पृथ्वी तक जो सूर्य की ऊष्मा पहुंचती है ये पहुंचती है विकिरण विधि द्वारा।
और गैसों में कहेगा कि ऊष्मा का संचरण किस, किसके द्वारा होता है? तो ये संवहन विधि द्वारा। और ठोस और पारा में ऊष्मा का संचरण किसके द्वारा होता है? तो चालन विधि द्वारा। केतली भी गर्म होता है संवहन विधि द्वारा। अगला क्वेश्चन वही है, विद्युत केतली में पानी किसके कारण गर्म होता है? तो संवहन विधि द्वारा। वायुमंडल भी कहेगा गर्म किस माध्यम से होता है? तो संवहन माध्यम से। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर के दरवाजे खुले छोड़ दिए जाए तो कमरे का ताप क्या होगा? तो कमरे के ताप बढ़ जाएगा। और वही फ्रिज में कहेगा किसी सामान आप रखते हैं तो कितना डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है? चार डिग्री सेल्सियस या चालीस फ़ारेनहाइट पे कम तापमान पर। रेफ्रिजरेटर से कौन सी गैस निकलती है? तो ये फ्रियॉन निकलती है और ये ओजोन परत को हानि पहुंचाता है। फ्रियॉन जो गैस है ओजोन परत की हानि पहुंचाता है। निम्न में ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन अनुसार इसमें हो जाएगा समुद्र की पानी। निम्न में से ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक ऑप्शन अनुसार समुद्र की पानी। वाष्पीकरण की दर निर्भर करती है तो ये द्रव्य के ताप पर। वाष्पीकरण की जो दर निर्भर करती है द्रव्य के ताप पर निर्भर करती है। और दाब बढ़ाने पर वाष्पीकरण की जो दर है क्या होती है? तो घटती है। दाब बढ़ाने पर वाष्पीकरण की दर क्या होती है? घटती है। और नमक मिलाने पर बर्फ का गलनांक क्या होता है? तो कम होता है। आगे देखेंगे पैंतीस नंबर हो जाएगा, ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाने की प्रक्रिया क्या कहलाता है? ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाने की प्रक्रिया क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है ऊर्ध्वपातन। और जो अमोनिया क्लोराइड का अमोनिया क्लोराइड का जो शुद्धता होता है ये ऊर्ध्वपातन के माध्यम से ही शुद्ध किया जाता है। वह ऊर्जा जिसके कारण हम वस्तु किसी वस्तु को देखते हैं तो कौन सी ऊर्जा है? तो प्रकाश ऊर्जा। वह वह ऊर्जा जिसके कारण हम किसी वस्तु को देखते हैं तो उसमें होता है प्रकाश ऊर्जा। आगे देख लेंगे छत्तीस नंबर हो जाएगा, उबलते जल की अपेक्षा भाप से अधिक हाथ जलता है, इसका कारण क्या हो जाएगा? भाप में गुप्त ऊष्मा होती है। प्रकाश का फोटोन सिद्धांत किसने दिया था? प्रकाश का फोटोन सिद्धांत दिए थे आइंस्टीन ने। और प्रकाश विद्युत प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज भी आइंस्टीन किए थे। और प्रकाश गति क्या है? तो प्रकाश की गति जो होता है ये रेडियो गति के बराबर होता है। प्रकाश की गति रेडियो गति के बराबर होता है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, लास्ट क्वेश्चन है, रुद्धोष्म में परिवर्तन में क्या होता है? तो ऊष्मा अपरिवर्तित रहती है। रुद्धोष्म में प्रक्रिया के कहेगा उदाहरण क्या है? तो जो साइकिल के टायर फटते हैं उसमें तो उसमें ठंडा हवा निकलना रुद्धोष्म में परिवर्तन का उदाहरण है। या जो हम साइकिल में हवा भरते हैं जो पंप गर्म हो जाता है उसमें भी रुद्धोष्म में परिवर्तन का उदाहरण रहता है। ये किस रंग का तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होता है? सर्वाधिक तरंग दैर्ध्य होता है लाल रंग का, कम कहेगा तो बैगनी का होता है।
और कहेगा इंद्रधनुष के बीच का रंग कैसा होता है, तो बीच का रंग होता है हरा। और इंद्रधनुष का जो रंग का क्रम है ये होता है बैजानी हपिनला, ये नीचे से होता है, नीचे से हो जाएगा बैगनी, उसके बाद जामुनी, उसके बाद नीला, उसके बाद हरा, उसके बाद पीला, उसके बाद नारंगी, उसके बाद लाल। ऊपर में लाल रहता है और नीचे होता है बैगनी। पृथ्वी का कहे रंग कैसा है, तो नीला है, पृथ्वी का रंग नीला है। दो नंबर हो जाएगा प्रकाश का रंग निश्चित होता है, तो प्रकाश का जो रंग निश्चित होता है ये तरंग दैर्ध्य से होता है और एक तरंग दैर्ध्य बराबर दस के पावर माइनस दस मीटर होता है। प्रबलता कहेगा किस पे निर्भर करता है, प्रबलता निर्भर करता है आयाम पर। आगे देखेंगे तीन नंबर क्वेश्चन हो जाएगा प्रकाशित तंतु किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो ये कार्य करता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर। जो सेंट या परफ्यूम है ये किसके माध्यम से फैलता है, तो विसरण के माध्यम से। प्रकीर्णन क्या है, तो वायुमंडल में प्रकाश का धूल कण से टकरा कर इधर उधर फैलना उसे प्रकीर्णन कहते हैं। पानी में रखी छड़ी टेढ़ दिखाई देना इसे अपवर्तन कहते हैं। चार नंबर हो जाएगा सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश कौन सा है, तो सबसे कम हो जाएगा बैगनी और सर्वाधिक होता है लाल का। नीला हरा लाल को प्राथमिक रंग कहते हैं, इसका ट्रिक होता है नीला, नीला हरा लाल को प्राथमिक रंग कहते हैं और ये मिलकर सफ़ेद बनता है। आँख के लिए सबसे अच्छा कहेगा, आँख के लिए सबसे आरामदायक कौन सा रंग है, तो ये हो जाएगा पीला। और जिसका कहेगा जिसका तरंगदैर्ध्य अधिक होता है उसका आवृत्ति क्या होता है, तो कम होता है। जिसका तरंगदैर्ध्य अधिक होगा उसका आवृत्ति कम होता है। आगे देखेंगे आकाश का रंग नीला किस कारण प्रतीत होता है, आकाश के रंग नीला पर प्रतीत होता है प्रकीर्णन कारण। और अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देता है, काला दिखाई देता है। रात में जो ध्वनि तेज जो रात में ध्वनि तेज सुनाई देती है इसका कारण होता है अपवर्तन। और स्टेथोस्कोप किस पे कार्य करता है, स्टेथोस्कोप कार्य करता है ध्वनि के परावर्तन पे। पेरिस्कोप एक आता है क्वेश्चन कि पेरिस्कोप किस पे कार्य करता है, तो ये कार्य करता है प्रकाश के परावर्तन पे। समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या होती है, समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या जो होता है अनंत होता है। और समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है आभासी और सीधा बनता है। सात नंबर हो जाएगा वाहनों में साइड मिरर के रूप में किसका प्रयोग करते हैं, तो वाहन में साइड मिरर के रूप में उत्तल दर्पण का प्रयोग करते हैं और हेयर मिरर के रूप में अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। दाढ़ी बनाने के लिए भी अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। आगे देखेंगे आठ नंबर हो जाएगा, इंद्रधनुष किस कारण बनता है? इंद्रधनुष बनता है अपवर्तन, परावर्तन और पूर्व आंतरिक परावर्तन सभी मिलकर। जो इंद्रधनुष बनता है ये सूर्य के विपरीत बनता है और इसका इसी कारण दोपहर में जो इंद्रधनुष दिखाई नहीं देता है। प्राथमिक या मूल रंग कौन सा है? तो ये हो जाएगा उपयुक्त सभी, यानी कि नीला, हरा, लाल मिलकर क्या बनता है? प्राथमिक रंग बनता है। सबसे कम किस रंग का प्रकीर्णन होता है? सबसे कम कहेगा कम प्रकीर्णन किस रंग का होता है? तो लाल का। आगे देखेंगे, जो टीवी में रंग दिखाई देता है वो प्राथमिक रंग ही होता है। आगे देखेंगे दस नंबर हो जाएगा, अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देता है? अंतरिक्ष यात्री को आकाश काला दिखाई देता है। और पहला अंतरिक्ष यात्री का कौन थे? तो यूरी गागरिन थे, जो कि उन्नीस सौ इकसठ में अंतरिक्ष में गए थे और ये रूस के थे। और उन्नीस सौ तिरसठ में ये प्रथम महिला थी वेलेंटीना तेरेश्कोवा, जो कि अंतरिक्ष में गई थी और ये भी रूस के थी। पृथ्वी कैसा दिखाई देता है? तो नीला दिखाई देता है। ग्यारह नंबर हो जाएगा, किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? तो व्यक्ति की ऊंचाई का आधा होना चाहिए। और समतल दर्पण में प्रतिबिंब बनता है आभासी और सीधा। समतल दर्पण को, कोई भी दर्पण को कलर किसके द्वारा किया जाता है? तो सिल्वर नाइट्रेट के द्वारा। आगे देखेंगे बारह नंबर हो जाएगा, किस रंग का अपवर्तनांक सर्वाधिक होता है? तो बैंगनी का अपवर्तनांक सर्वाधिक होता है और इसका तरंगदैर्ध्य कम होता है। इंद्रधनुष के बीच के रंग हो जाएगा हरा और आंख के लिए आरामदायक रंग होता है पीला। और सबसे कहेगा कम अपवर्तनांक किसका होता है? तो लाल का। अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है बैंगनी का। वही तरंग दैर्ध्य कहेगा तो लाल का अधिक हो जाएगा और बैंगनी के कम हो जाएगा। आगे देखेंगे तेरह नंबर हो जाएगा, ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये कार्य करता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन पे। और इसका खोज किसने किया था? तो नरेंद्र कपानी ने। आकाश का रंग जो नीला दिखाई देता है इसका कारण हो जाएगा प्रकीर्णन। साबुन के बुलबुला रंगीन दिखाई देता है, इसका कारण हो जाएगा व्यक्तिकरण। आगे देखेंगे चौदह नंबर हो जाएगा, वाहनों की हेडलाइटों में किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? तो अवतल दर्पण का। और साइड मिरर में कहेगा तो उत्तल दर्पण का। पंद्रह नंबर हो जाएगा, इंद्रधनुष के बीच का रंग कैसा होता है? तो इंद्रधनुष के बीच का रंग जो होता है हरा होता है। और बैंगनी का प्रकीर्णन जो है ये सबसे अधिक होता है और लाल का विक्षेपण सबसे अधिक होता है। विक्षेपण कहेगा किस कलर के सबसे अधिक होता है? तो लाल के। और प्रकीर्णन किस कलर के सबसे अधिक होता है? तो बैंगनी के।
सोलह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं। और जो शनि ग्रह है इसकी वलय की संख्या भी सात होता है। सोडियम के कोर इलेक्ट्रॉन की संख्या कहेगा तो दस होता है। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा सत्रह नंबर है, सूखा बालू चमकीला जबकि गीला बालू धूतिहीन दिखाई देता है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण हो जाएगा परावर्तन। और तारे किसके कारण टिमटिमाते हैं? तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण। अठारह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, दो समानांतर दर्पण के बीच रखी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है तो ये बनता है अनंत। और समतल दर्पण का जो वक्रता त्रिज्या होता है ये भी अनंत होता है। श्वेत प्रकाश कितने रंगों के मेल से बनता है? श्वेत जो प्रकाश है ये सात रंग के मेलों से बनता है। और इसके, इसे किसके द्वारा अलग किया जाता है? तो प्रिज्म के द्वारा। आगे देखेंगे बीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, श्वेत प्रकाश का विभिन्न रंगों में अलग होने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं वर्ण विक्षेपण। इक्कीस नंबर हो जाएगा, दर्पण में कलई के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? दर्पण में कलई के लिए सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है। और सिल्वर ब्रोमाइड का प्रयोग करते हैं फोटोग्राफी में। आगे देख लेंगे, बाईस नंबर है, सोडियम कार्बोनेट क्या है? तो ये धोने वाला सोडा है। बाईस नंबर हो जाएगा, टेलीविज़न में किस रंग का प्रयोग किया जाता है? तो टेलीविज़न में प्राथमिक रंग का प्रयोग किया जाता है, जिसमें प्राथमिक रंग में हो जाएगा नीला, हरा और लाल। तेईस नंबर हो जाएगा, टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? टेलीविज़न के आविष्कार किए थे जेएल बेयर्ड ने। और रेडियो के आविष्कार किसने किया था? तो मार्कोनी किए थे। सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया था? सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किए थे जेड जॉनसन ने। और दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? तो गैलीलियो ने। आगे देख लेंगे, चौबीस नंबर हो जाएगा, उत्तल दर्पण में बना प्रतिबिंब होता है। उत्तल दर्पण में बना प्रतिबिंब होता है इसमें से सभी सीधा, आभासी और वस्तु से छोटा। आगे देखेंगे पच्चीस नंबर हो जाएगा, जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो क्या होता है? जब प्रकाश के जो किरण है विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करेगी तो वो अभिलंब की ओर मुड़ जाती है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, सोडियम परावर्तक लैंप के रूप में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो ये हो जाएगा उत्तल दर्पण। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी से देखने पर आकाश कैसा प्रतीत होता है? तो आकाश प्रतीत होता है नीला। और ये किसके कारण होता है? तो परिकिरण के कारण। और अंतरिक्ष, अंतरिक्ष में जो व्यक्ति होते हैं उनको आकाश कैसा दिखाई देता है? तो काला दिखाई देता है। अट्ठाईस नंबर हो जाएगा, प्रकाश तरंगे होती है, प्रकाश जो तरंग है ये अनुप्रस्थ होता है और ध्वनि तरंग है ये अनुदैर्ध्य होता है। प्रकाश तरंग जो है अनुप्रस्थ होता है क्योंकि इसका ध्रुवण होता है। पराश्रव्य जो तरंग है ये कुत्ता, बिल्ली ये सभी सुन सकते हैं। हम लोग कहे कौन सा तरंग सुनते हैं तो श्रव्य तरंग। जब प्रकाश वायु से कांच में पहुंचता है तो इसकी चाल के चाल क्या होती है तो इसकी चाल जो होती है घट जाती है। जब प्रकाश वायु से कांच में पहुंचता है तो इसको चाल घट जाता है। ये क्या होता है तो विरल से संघन माध्यम में पहुंचता है। तीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, साबुन का बुलबुला रंगीन दिखाई देता है तो इसका कारण है प्रकाश के व्यक्तिकरण। और जो साबुन के बुलबुला के दाब होता है वायुमंडल के दाब से अधिक होता है। इकतीस नंबर हो जाएगा, ऑप्टिकल फाइबर का आविष्कारक किसे माना जाता है तो नरेंद्र कंपानी को। सैमुअल कोहेन ने हाइड्रोजन बम के आविष्कार किए थे। टी एच में टी एच महिमा कहेगा टी एच मेनन ये ले, लेजर के आविष्कार किए थे। आगे देखेंगे बत्तीस नंबर हो जाएगा, तारे टिमटिमाते हुए दिखाई पड़ते हैं इसका कारण क्या है तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। प्रकाश के परिवर्तन प्रकाश के परिवर्तन पर कौन कार्य करता है तो दर्पण। और हीरा चमकदार दिखाई देता है पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के कारण। प्रकाश के परिकिरण के कारण जो आकाश नीला दिखाई देता है इसका कारण हो जाएगा प्रकाश के परिकिरण। सूर्य के किरणों की तीव्रता मापी जाती है तो ये मापी जाती है एक्टियोमीटर से। तरल की सान्यता मापते हैं विस्कोमीटर से और ऊंचे ताप मापा जाता है पायरोमीटर से। आगे देख लेंगे चौंतीस नंबर है, अवतल दर्पण में बना प्रतिबिंब होता है तो ये होता है उल्टा, वास्तविक और वस्तु से बड़ा। प्रकाश का सबसे अच्छा परावर्तक कहेगा कौन सा है तो ये हो जाएगा समतल दर्पण। और डॉक्टर नाक कान आंख के जांच के लिए किस दर्पण का प्रयोग करता है तो अवतल दर्पण का। टेस्ट पेपर के अगला अगला भाग के पहला क्वेश्चन देखेंगे, दाढ़ी बनाने के लिए उपयोग किया जाता है तो दाढ़ी बनाने के लिए ये उपयोग किया जाता है अवतल दर्पण का। और डॉक्टर नाक कान जांच करने के लिए अवतल दर्पण का ही प्रयोग करता है। समतल दर्पण का प्रयोग करते हैं आईना में। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? दूरबीन के आविष्कार किए थे हेंस लेप्रेसी और वही टेलीस्कोप के खोज किसने किया था तो गैलीलियो किए थे। दूरबीन का आविष्कार किए थे हेंस लेप्रेसी और वही दूरबीन के कह देगा तो गैलीलियो किए थे। प्रिंटिंग प्रेस के खोज किसने किया था तो गुटेनबर्ग किए थे। इलेक्ट्रिक बल्ब के आविष्कार किसने किया था तो एडिसन किए थे। आगे देख लेंगे, कैमरा का कौन सा भाग आंख की रेटिना की भांति कार्य करता है? तो कैमरा का जो फिल्म है ये आंख के रेटिना के भा आंख के रेटिना के भांति कार्य करता है कैमरे में फिल्म। और वही कहेगा कि मानव के जो नेत्र में, मानव का नेत्र किसके तरह कार्य करता है? तो मानव का जो नेत्र है ये उत्तल लेंस के तरह कार्य करता है। आइरिस या परितारिका कार्य करता है तो आंख में ये जाने वाली जो किरण होता है, प्रकाश के किरण, उसको नियंत्रण करता है। चार नंबर हो जाएगा, धूप के चश्मे की क्षमता कितनी होती है? धूप के चश्मे की जो क्षमता होता है जीरो डायप्टर होता है। और धूप के चश्मा किस कांच से बनाया जाता है? तो क्रुक्स कांच से। पाँच नंबर है, कैमरा में कौन सा लेंस प्रयुक्त होता है? तो कैमरे में उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है और दूर दृष्टि दोष के निवारण के लिए उत्तल लेंस का ही प्रयोग किया जाता है और निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। अभिदुग्धता अभिदुग्धता इसे दूर करने के लिए वर्तुलाकार या बेलनाकार लेंस का प्रयोग किया जाता है। छः नंबर हो जाएगा, किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर कितने समय तक रहता है? तो एक बटे दस सेकेंड तक। और रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है यह होता है वास्तविक, उल्टा और छोटा। आगे देखेंगे, सात नंबर हो जाएगा, एक स्वस्थ मनुष्य के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? तो न्यूनतम दूरी होता है पच्चीस सेंटीमीटर, अधिकतम दूरी कहेगा तो अनंत होता है। हाइपरमेट्रोपिया को, हाइपरमेट्रोपिया का तात्पर्य क्या है? तो ये हो जाएगा दूरदृष्टि दोष। और निकट के दृष्टि दोष को मायोपिया कहते हैं। जरा दृष्टि दोष को ठीक किया जा सकता है द्विफोकल लेंस के द्वारा। और वर्धांता रोग ये अनुवांशिक रोग है जिसमें लाल और हरा रंग में कलर पता नहीं चल पाता है। आगे देखेंगे, नौ नंबर हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है? इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है ये ऊर्जा की इकाई है, जूल भी ऊर्जा की इकाई है। विभवांतर किससे, विभवांतर की इकाई क्या हो जाएगा? तो ये विभवांतर मापते हैं वोल्ट मीटर से। आवेश का मात्रक हो जाएगा कूलम्ब। दस नंबर क्वेश्चन है, टेलीस टेलीस्कोप का आविष्कार किसने किया था? तो टेलीस टेलीस्कोप के आविष्कार किए थे गैलीलियो ने। और वही कहेगा कि रेडियो के आविष्कार किसने किया था? तो मार्कोनी। और गति के नियम दिए थे न्यूटन। और टेलीविजन के आविष्कार किए थे जे एल बेयर्ड ने। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया था? इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी के आविष्कार किए थे नोल और रुस्का। और केवल सूक्ष्मदर्शी के आविष्कार कहेगा तो जेड जॉनसन किए थे। लीमन हॉक ने जीवाणु की खोज किए थे सोलह सौ छिहत्तर में। और वही कहेगा टीबी के टीका की खोज किसने किया था? तो रॉबर्ट कोच किए थे। और दीर्घ रेडियो तरंग के खोज किसने किया था? तो मार्कोनी किए थे। और सूक्ष्मदर्शी में किस लेंस का प्रयोग करते हैं? तो उत्तल लेंस के। मानव आंख के रेटिना पर बना प्रतिबिंब बनता है तो ये वास्तविक तथा उल्टा। सूक्ष्मदर्शी के आविष्कार जेड जॉनसन किए थे और इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी कहेगा तो नोल और रुस्का किए थे।
अवतल दर्पण में कैसा प्रतिबिंब बनता है? तो वास्तविक और आभासी बनता है। आगे देख लेंगे तेरह नंबर हो जाएगा, पानी में हवा का बुलबुला किसके भांति कार्य करता है? पानी में जो हवा का बुलबुला है ये अवतल लेंस के भांति कार्य करता है, लेकिन दिखाई देता है उत्तल लेंस के भांति। एक बार और पढ़ते हैं, पानी में जो हवा का बुलबुला है ये किसके भांति कहेगा कार्य करता है? तो अवतल लेंस के भांति कार्य करता है और दिखाई देता है उत्तल लेंस के भांति। किसी धातु के प्रतिरोधकता गर्म करने पर क्या होगा? तो बढ़ेगा। किसी धातु के प्रतिरोधकता गर्म करने पर बढ़ता है और प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक हो जाएगा ओम मीटर। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर हो जाएगा, लेंस की क्षमता का मात्रक क्या है? तो ये हो जाएगा डायप्टर। प्रदीप्त की मात्रा कहेगा तो लक्स हो जाएगा। कार्य के सीजीएस मात्रक होता है अर्ग। कार्य के सीजीएस मात्रक क्या हो जाएगा? तो अर्ग हो जाएगा। विद्युत धारा का एसआई मात्रक कहेगा तो अमीटर होता है। मायोपिया से क्या तात्पर्य है? तो निकट दृष्टि दोष। वर्धांता में क्या होता है? तो लाल और हरा रंग में आपको पहचान नहीं हो पाएगा। जरा दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए द्विफोकल लेंस का प्रयोग करते हैं। आगे देखेंगे सोलह नंबर हो जाएगा, आंख में प्रवेश करने वाली प्रकाश की मात्रा को कौन नियंत्रित करता है? तो ये आइरिस या परितारिका। रेटिना पर मानव आंख में प्रतिबिंब बनता है और आंख के किस भाग को दान करते हैं? तो कॉर्निया को। सत्रह नंबर हो जाएगा, नेत्रदान में दाता की आंख के किस हिस्से का प्रतिरोपित किया जाता है? तो कॉर्निया का। और मोतियाबिंद में क्या होता है? तो आंख के जो लेंस है उसे चेंज किया जाता है। अठारह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, एक किलो वाट घंटा का मान होता है तीन पॉइंट छः गुणे दस के पावर छः जूल। एक किलो वाट घंटा का मान होता है तीन पॉइंट छः गुणे दस के पावर छः जूल। विद्युत चालकता की यूनिट क्या है? विद्युत चालकता की यूनिट कहेगा तो महो हो जाएगा और प्रतिरोध का एसआई मात्रा कहेगा तो ओम हो जाएगा। विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? तो नाइट्रोजन और आर्गन। बीस नंबर हो जाएगा, ओम मीटर किसका किसका मात्रक है? तो ये हो जाएगा प्रतिरोधकता का। विद्युत प्रवाह की दर किससे मापते हैं? तो मीटर से। विद्युत चालकता का मात्रा कहेगा तो महो हो जाएगा और प्रतिरोध के एसआई मात्रा कहेगा तो प्रतिरोध को हो जाएगा ओम। प्रतिरोध का एसआई मात्रक हो जाएगा ओम और फैराडे कहेगा किसका एसआई मात्रक है? तो धारिता के है। विद्युत चालकता का हो जाएगा महो। बाईस नंबर हो जाएगा, विद्युत बल्ब का आविष्कार किसने किया था? तो ये किए थे एडिसन ने। विद्युत बल्ब के आविष्कार किया था एडिसन ने। नाभिक के खोज किए थे रदरफोर्ड। परमाणु सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो जॉन डाल्टन। और रक्त परिसंचरण की खोज किसने किया था? तो विलियम हार्वे किए थे सोलह सौ अट्ठाईस में। आगे देखेंगे तेईस नंबर हो जाएगा, उत्तल लेंस की क्षमता होती है, उत्तल लेंस की क्षमता होता है धनात्मक और अवतल लेंस की क्षमता कहेगा तो ऋणात्मक होता है। आगे देखेंगे चौबीस नंबर हो जाएगा, जरा दृष्टि दोष के निवारण हेतु किस लेंस का उपयोग किया किया जाता है? तो द्विफोकल लेंस का। और अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं निकट दृष्टि दोष में और उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं दूरदृष्टि दोष में। अबिंदुकता दूर करने के लिए बेलनाकार लेंस का प्रयोग करते हैं। पच्चीस नंबर हो जाएगा, फ्यूज तार किसका मिश्रण होता है? तो ये मिश्रण होता है सीसा एवं टीन के। और फ्यूज तार का जो गलनांक होता है निम्न होता है और प्रतिरोध उच्च होता है। प्रतिरोध उच्च होता है, गलनांक निम्न होता है। आगे देखेंगे छब्बीस नंबर हो जाएगा, विद्युत फ्यूज का गलनांक होता है तो निम्न होता है और उच्च होता है प्रतिरोध। और विद्युत फ्यूज ये विद्युत के ऊष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है। आगे देखेंगे सत्ताईस नंबर हो जाएगा, विद्युत धारा किससे मापी जाती है? तो मापी जाती है मीटर से। और टेकोमीटर से क्या मापते हैं? तो वायुयान की चाल। विभवांतर मापते हैं वोल्ट मीटर से। टंगस्टन का गलनांक कितना होता है? तो लगभग चौंतीस चौंतीस सौ बाईस डिग्री सेल्सियस। टंगस्टन का संकेत होता है डब्लू। और भारत में कहाँ पे पाया जाता है? तो राजस्थान के देगाना में सर्वाधिक टंगस्टन पाया जाता है और इसे विद्युत का फिलामेंट बना होता है। टंगस्टन से विद्युत का जो फिलामेंट होता है टंगस्टन का ही बना होता है। विद्युत धारिता का एसआई मात्रक कहेगा तो फैराडे हो जाएगा। ज्योति फ्लक्स के एसआई मात्रक ल्यूमेन होता है और ज्योति तीव्रता के एसआई मात्रक कहेगा तो कैंडेला हो जाएगा। तीस नंबर है, विद्युत चुंबकीय प्रेरणा के सिद्धांत पर कौन कार्य नहीं करता है? तो इसमें जो मोमबत्ती है ये विद्युत चुंबकीय प्रेरणा के सिद्धांत पर कार्य नहीं करता है। डायनेमो विद्युत चुंबकीय प्रेरणा पर कार्य करता है, ट्रांसफर ट्रांसफार्मर भी और माइक्रोफोन भी। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। ट्रांसफार्मर कहेगा तो उच्च वोल्टेज को निम्न वोल्टेज में बदलता है और माइक्रोफोन कहेगा तो ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में ये बदलता है। आगे देखेंगे इकतीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, विद्युत परिपथ में उदासीन तार का रंग कैसा होता है? जो न्यूट्रल तार होता है उसका रंग होता है काला। और शंट का शंट जो है ये कम प्रतिरोध वाला तार होता है। शंट क्या होता है? तो शंट एक कम प्रतिरोध वाला तार होता है। हीटर का तार किसका बना होता है? हीटर का तार बना होता है नाइक्रोम का। नाइक्रोम कहेगा किसका मिश्रण है? तो निकेल और क्रोमियम का मिश्रण हो जाएगा नाइक्रोम। एक कूलम्ब आवेश बराबर कहेगा कितना होता है? एक कूलम्ब आवेश बराबर होता है छः पॉइंट दो पाँच गुणे दस के पावर अठारह इलेक्ट्रॉन। एक कूलम्ब आवेश बराबर होता है छः पॉइंट दो पाँच गुणे दस के पावर अठारह इलेक्ट्रॉन। आगे देख लेंगे तैंतीस नंबर हो जाएगा, एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध क्या होता है? एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अनंत होता है और एक आदर्श अमीटर का प्रतिरोध कहेगा तो शून्य होता है। विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? तो ये एम्पियर होता है और धारिता का एसआई मात्रक कहेगा तो फैराडे होता है। आगे देखेंगे पैंतीस नंबर हो जाएगा, लघु पथन यानी कि शॉर्ट सर्किट के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान क्या होता है? तो विद्युत धारा का मान बढ़ जाता है। और फैराडे के नियम किस पे कार्य करता है? तो विद्युत के अपघटन पे। फैराडे के जो नियम है ये विद्युत के अपघटन पर कार्य करता है। छत्तीस नंबर हो जाएगा, बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? तो ये बना होता है टंगस्टन का। धरती पर यानी पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला धातु कहेगा तो एल्यूमिनियम हो जाएगा। आगे देख लेंगे, वर्धांता रोग में व्यक्ति किस रंग में विभेद नहीं कर पाता है? तो लाल और हरा में, और ये एक प्रकार का अनुवांशिकी रोग है। अड़तीस नंबर हो जाएगा, दूरदृष्टि दोष के निवारण के लिए किस लेंस का चश्मे का प्रयोग किया जाता है? तो उत्तल लेंस का, और इसे अभिसारी लेंस भी कहते हैं और अवतल लेंस का अपसारी लेंस कहते हैं। आगे देखेंगे उनचालीस नंबर हो जाएगा, निकट दृष्टि दोष से ग्रसित व्यक्ति किस लेंस का चश्मे का प्रयोग करता है? तो निकट जो निकट दृष्टि दोष हो जाएगा उसको अवतल लेंस दिया जाता है। और निकट दृष्टि दोष में क्या होता है? तो ये इसमें जो प्रतिबिंब बनता है तो रेटिना के आगे बनता है, और दूरदृष्टि दोष में जो प्रतिबिंब बनता है रेटिना के पीछे बनता है। निकट दृष्टि दोष में आपको जो वस्तु दिखाई देगा निकट की दिखाई देगा, और दूर दृष्टि दोष में दूर की वस्तु दिखाई देगा, यानी कि जौन सा रोग होगा वही दिखाई देगा। निकट होगा तो निकट की दिखाई देगा। और इसमें क्या होता है? तो इसमें निकट दृष्टि दोष में नेत्र लेंस क्या होता है? तो मोटा हो जाता है, इसी कारण जो प्रतिबिंब बनता है रेटिना के आगे बनता है। ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होता है, ट्रांसफार्मर कर रहा है किसमें कार्य करता है? तो ये कार्य करता है एसी वोल्टेज का उपचयन या अपचयन करने के लिए। ये कार्य करता है एसी वोल्टेज पर, जो कि कम या बेसी करता है। ट्रांसफार्मर का जो क्रोड बना होता है ये बना होता है किसका? तो नर्म लोहा का बना होता है। रेक्टिफायर एसी को डीसी में बदलता है, और इन्वर्टर कहेगा जिसे डायनेमो बोलते हैं डीसी को एसी में बदलता है। आगे देखेंगे दो नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, प्रत्यावर्ती विद्युत धारा को दिष्ट विद्युत धारा में परिवर्तित करता है तो ये करता है रेक्टिफायर, यानी कि एसी को डीसी में बदलता है रेक्टिफायर। ट्रांसफार्मर कर, करता है वोल्टेज को ऊंच या निम्न करने में, ये काम करता है एसी वोल्टेज में। शुष्क सेल की क्षमता होती है, शुष्क सेल की जो क्षमता होती है ये होती है डेढ़ वोल्ट। शुष्क सेल की क्षमता डेढ़ वोल्ट होती है। और शुष्क सेल का अन्य नाम इसे क्या कहते हैं? तो प्राथमिक सेल भी शुष्क सेल को बोला जाता है। विद्युत सेल का जो एनोड है वो बना होता है कार्बन का, और वही कैथोड कहेगा तो ये बना होता है जस्ता का। विद्युत सेल का एनोड बना होता है कार्बन का और कैथोड बना होता है जस्ता का। चार नंबर हो जाएगा, सेल में संग्रहित ऊर्जा होती है, सेल में जो संग्रहित ऊर्जा होती है वो होती है रासायनिक ऊर्जा। आगे देखेंगे, पाँच नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, विद्युत चालकता की इकाई क्या है? विद्युत चालकता की इकाई हो जाएगा महो। प्रतिरोध का इकाई कहेगा तो ओम हो जाएगा। विद्युत धारिता का इकाई हो जाएगा फैराडे। और एम्पियर के कहेगा, एम्पियर क्या मापता है? तो ये विद्युत धारा मापता है। चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक क्या है? चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक हो जाएगा टेस्ला। और चुंबकीय क्षेत्र का सीजीएस मात्रक कहेगा तो गॉस हो जाएगा। प्रदीप्त का एसआई मात्रक कहेगा तो लक्स हो जाएगा। और ज्योति फ्लक्स का एसआई मात्रक होता है ल्यूमेन। सात नंबर है, चुंबकत्व खत्म हो जाता है तो चुंबकत्व खत्म हो जाता है उसे गर्म करने पर या उसे पीटने में, ये इसमें होगा उपयुक्त दोनों। तो चुंबकत्व सर्वाधिक होता है किनारे में और कम होगा बीच में। आगे देखेंगे आठ नंबर हो जाएगा, तड़ित चालक किसके बनाए जाते हैं? जो इमारत के ऊंची ऊंची इमारतों पर तड़ित चालक लगाया जाता है वो बना होता है तांबा का, और इसका कार्य रहता है जो बिजली गरजता है उससे यह सुरक्षा करता है, गर्जन से सुरक्षा करता है। ट्रांजिस्टर का आविष्कार किसने किया था? ट्रांजिस्टर का आविष्कार किए थे डब्ल्यू साकले ने। और अवरक्त किरण के कहेगा खोज किसने किया था? तो विलियम हर्शेल किए थे। कोशिका के खोज किए थे रॉबर्ट हुक सोलह सौ पैंसठ में, और इन्होंने मृत कोशिका के खोज किए थे। दस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है तो ये बदलता है डायनेमो। और लाउड स्पीकर बदलता है, ये बदलता है विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में। विद्युत सेल बदलता है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। विद्युत मोटर कहेगा तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। आगे देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? टेलीफोन का आविष्कार किए थे ग्राहम बेल ने। और टेलीस्कोप के आविष्कार किस किसने किया था? तो टेलीस्कोप के आविष्कार किए थे गैलीलियो ने। नाभिक के खोज किए थे रदरफोर्ड ने। और रेडियो के खोज कहेगा तो मार्कोनी किए थे। विद्युत का सबसे अच्छा चालक कहेगा तो ये हो जाएगा चांदी, और ताप के भी सबसे अच्छा चालक चांदी ही है। लोहे पर जंग लगने पर लोहे का जो भार है वो अधिक हो जाता है। तांबा के शत्रु कहेगा कौन सा है? तो तांबा के शत्रु गंधक होता है। तेरह नंबर हो जाएगा, चुंबकीय सुई संकेत करती है। चुंबकीय जो सुई है ये उत्तर दिशा की ओर संकेत करती है। आगे देखेंगे चौदह नंबर हो जाएगा, विद्युत धारा की चुंबकीय प्रभाव को सर्वप्रथम किसके द्वारा अवलोकित किया गया था? विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के खोज सर्वप्रथम किए थे ओर्स्टेड ने। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक क्या है? तो ये हो जाएगा चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक वेबर। चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक होता है टेस्ला, और चुंबकीय क्षेत्र का सीजीएस मात्रक कहेगा तो गॉस हो जाएगा। आवृत्ति का एसआई मात्रक होता है हर्ट्ज। सोलर सेल में किस अर्धचालक का प्रयोग किया जाता है? तो यह सोलर सेल में प्रयोग होता है अर्धचालक सिलिकॉन। जीनॉन को स्ट्रेंजर गैस भी कहा जाता है। वृक्क की कार्यात्मक इकाई क्या होता है? तो ये होता है नेफ्रॉन।
क्रिप्टन क्या है? तो ये निष्क्रिय तत्व है जिसका परमाणु संख्या होता है छत्तीस। आगे देखेंगे सत्रह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, ताप बढ़ाने पर अर्धचालक की चालकता क्या होगी? ताप बढ़ाने पर अर्धचालक की चालकता बढ़ती है, वही प्रतिरोध कहेगा तो घटता है। गर्म करने पर अर्धचालक का प्रतिरोध क्या होगा? गर्म करने पर अर्धचालक की प्रतिरोध घटेगा और उसका चालकता बढ़ता है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, डीसी को एसी में बदलने का कार्य कौन करता है? तो ये करता है इन्वर्टर, और वही एसी को डीसी में बदलता है रेक्टिफायर। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। और एक क्वेश्चन आता है कि डायनेमो का आर्मेचर किसका बना होता है? डायनेमो का आर्मेचर बना होता है लौह चुंबकीय पदार्थ के। और ट्रांसफार्मर का जो क्रोड बना होता है ये नर्म लोहा का बना होता है। बीस नंबर हो जाएगा, लेक्लांसो सेल में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होता है। लेक्लांसो सेल में प्रयुक्त विद्युत जो अपघट्य होता है ये होता है अमोनिया क्लोराइड पर। और कार की बैटरी में जो विद्युत अपघट्य होता है ये सल्फ्यूरिक अम्ल में होता है। इक्कीस नंबर हो जाए हो जाएगा, अस्थायी चुंबक का निर्माण होता है। अस्थायी चुंबक का निर्माण किया जाता है नर्म लोहा से, और अस्थायी चुंबक का निर्माण कहेगा तो इस्पात से होता है। अस्थायी चुंबक का निर्माण किससे होता है? तो अस्थायी चुंबक का इस्पात से होता है, और अस्थायी कहेगा तो अस्थायी हो जाएगा नर्म लोहा से। और हीटर का जो तार बना होता है, हीटर का तार नाइक्रोम का बना होता है। आगे देख लेंगे तेईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, अतिचालक की प्रतिरोधकता होती है। अतिचालक की प्रतिरोधकता शून्य होता है। चौबीस नंबर है, सीसा संचायक बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होता है। तो ये होता है सल्फ्यूरिक अम्ल में, या कार के बैटरी में जो विद्युत अपघट्य होता है सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। लेक्लांसो सेल में जो विद्युत अपघट्य होता है ये होता है अमोनिया क्लोराइड पर। पच्चीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ट्रांसफार्मर कार्य करता है विद्युत चुंबकीय प्रेरणा पर। वही विद्युत घंटी कार्य करता है विद्युत चुंबकीय प्रभाव पे। ट्रांसफार्मर कार्य करता है विद्युत चुंबकीय प्रेरणा पे और विद्युत घंटी कार्य करता है विद्युत चुंबकीय प्रभाव पे। ट्रांसफार्मर का जो क्रोड बना होता है ये बना होता है नर्म लोहा का। आगे देखेंगे छब्बीस नंबर हो जाएगा, ट्रांसफार्मर का आविष्कार किसने किया था? तो ये किए थे माइकल फैराडे ने। और सूक्ष्मदर्शी का कहेगा आविष्कार किसने किया था? जेड जॉनसन ने। और इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी के कहेगा किसने आविष्कार किया था? तो नोल और रुस्का ने। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? हैंस लेप्रेसी ने। और टेलीस्कोप के खोज किए थे गैलीलियो ने। रेडियो के खोज किए थे मार्कोनी ने। आगे देख लेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, शुष्क सेल किस प्रकार का सेल होता है? शुष्क सेल ये प्राथमिक सेल होता है। ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है तो ये बदलता है, ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है तो ये बदलता है माइक्रोफोन। ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है माइक्रोफोन। और वही विद्युत ऊर्जा कहेगा, विद्युत ऊर्जा के ध्वनि ऊर्जा में कौन बदलता है तो लाउड स्पीकर। और इसके उल्टा हो जाएगा ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में तो माइक्रोफोन। और सितार कहेगा तो यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। आगे देखेंगे उनतीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है। आदर्श वोल्ट मीटर का जो प्रतिरोध होता है अनंत होता है, और वही आदर्श अमीटर के प्रतिरोध कहेगा तो शून्य हो जाएगा। आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अनंत होता है, वही आदर्श अमीटर का प्रतिरोध कहेगा तो शून्य होता है। स्वतंत्रता पूर्वक लटका चुंबक किस दिशा की ओर इंगित करता है? तो ये उत्तर और दक्षिण दिशा की ओर इंगित करता है। स्वतंत्रता पूर्वक लटका चुंबक किस दिशा की ओर इंगित करता है? तो उत्तर और दक्षिण दिशा की ओर। इकतीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र का सीजीएस मात्रक होता है। चुंबकीय क्षेत्र का सीजीएस मात्रक कहेगा तो गॉस होता है और एसआई मात्रक हो जाएगा टेस्ला। और चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक वेबर होता है और ज्योति फ्लक्स का एसआई मात्रक ल्यूमेन होता है। प्राकृतिक चुंबक होता है, प्राकृतिक जो चुंबक होता है ये लोहे का ऑक्साइड होता है। प्राकृतिक चुंबक ये लोहे का ऑक्साइड होता है। आगे देख लेंगे तैंतीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? तड़ित चालक का आविष्कार किए थे बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। और तड़ित चालक बना होता है तांबा का। और परमाणु सिद्धांत के आविष्कार कौन किए थे? तो जॉन डाल्टन ने। चौंतीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, चौंतीस नंबर हो जाएगा, फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम का प्रयोग किसकी दिशा का पता लगाने के लिए होता है? तो ये होता है प्रेरित धारा की। अतिचालक का जो लक्षण होता है ऊंचे पारगम्यता होता है। अतिचालक का लक्षण ऊंचे पारगम्यता होता है। आगे देखेंगे पैंतीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, टेलीफोन लाइन में प्रवाहित ऊर्जा होती है। टेलीफोन लाइन में जो ऊर्जा प्रवाहित होती है वो होती है विद्युत ऊर्जा। आगे देख लेंगे छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर किस परिपथ में प्रयुक्त होता है? तो ये होता है केवल एसी परिपथ में। तड़ित में अधिक मात्रा में होती है तो तड़ित में अधिक मात्रा में होती है विद्युत ऊर्जा। आगे देखेंगे सैंतीस नंबर हो जाएगा, विद्युत सेल का कैथोड किसका बना होता है? विद्युत सेल का जो कैथोड बना होता है ये बना होता है जस्ता का। और विद्युत सेल का जो एनोड बना होता है ये बना होता है कार्बन का। एनोड होता है धनात्मक और कैथोड होता है ऋणात्मक।
आगे देखेंगे अड़तीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, विद्युत सेल का एनोड किसका बना होता है? विद्युत सेल का एनोड बना होता है कार्बन का और कैथोड बना होता है जस्ता का। आगे देख लेंगे उनचालीस नंबर है, यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है सितार। माइक्रोफोन जो है ये ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। लाउड स्पीकर ये विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा, अगला टेस्ट पेपर का पहला क्वेश्चन हो जाएगा, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक क्या है? चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक होता है वेबर और विद्युत धारिता का एसआई मात्रक हो जाएगा फैराडे और चुंबकीय क्षेत्र का सीजीएस मात्रक कहेगा तो गॉस हो जाएगा, प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम हो जाएगा। दो नंबर क्वेश्चन है, गामा किरणों का नामकरण किसने किया था? गामा किरण के नामकरण रदरफोर्ड किए थे और गामा किरण के खोज कहेगा तो पॉल विलार्ड किए थे। न्यूट्रॉन के खोज किए थे जेम्स चैडविक ने और कहेगा रेडियो सक्रियता के खोज किसने किया था तो हेनरी बेकुरल ने। नाभिक के खोज किए थे रदरफोर्ड और रेडियम के खोज किए थे मैडम क्यूरी ने। आगे देख लेंगे तीन नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन होता है तो ये होता है एक ऋण आवेशित कण, प्रोटॉन होता है धन आवेशित कण और आवेशहीन होता है न्यूट्रॉन। चार नंबर हो जाएगा, परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है तो नाभिकीय विखंडन पे और वही नाभिकीय संलयन पर जो कौन कार्य करता है तो हाइड्रोजन बम जो है नाभिकीय संलयन पर कार्य करता है। आगे देखेंगे पाँच नंबर हो जाएगा, रडार का आविष्कार किसने किया था? रडार का आविष्कार किए थे एच टेलर ने। न्यूट्रॉन के कहेगा तो जेम्स चैडविक ने, प्रोटॉन के गोल्डस्टीन और इलेक्ट्रॉन के जे जे थॉम्सन। पृथ्वी के ध्रुव पर नमन कोण का मान होता है, पृथ्वी के ध्रुव पे नमन कोण के मान कहेगा तो ये होता है ध्रुव पे हो जाएगा नब्बे डिग्री और विषुवत रेखा पे विषुवत रेखा पे कहेगा नमन कोण का मान कितना होता है तो जीरो डिग्री होता है, ध्रुव पे नब्बे डिग्री होता है। किसी भी गेंद को कितना डिग्री पे मारा जाए कि वो दूर अधिक दूर तक जाएगी तो ये हो जाएगा पैंतालीस डिग्री और सर्वाधिक ऊपर की ओर यानी कि ऊंचाई पर जाएगी तो नब्बे डिग्री पे मारा जाए। पृथ्वी के कहेगा दीप पृथ्वी के दिक्पात का मान कितना होता है तो एक सौ अस्सी डिग्री होता है। पृथ्वी के दिक्पात का मान होता है एक सौ अस्सी डिग्री। आगे देखेंगे सात नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, रडार किस सिद्धांत पर कार्य करता है तो ये कार्य करता है रेडियो तरंग के परावर्तन पे। रेडियो तरंग द्वारा वस्तु की स्थिति ज्ञात करने में रडार का आविष्कार रडार का प्रयोग किया जाता है।
न्यूट्रॉन क्या है? तो न्यूट्रॉन आवेशहीन कण है। और प्रोटॉन हो जाएगा धनात्मक कण और इलेक्ट्रॉन हो जाएगा ऋणात्मक कण। आगे देख लेंगे, नौ नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, किन किरणों की वेधन क्षमता सबसे अधिक होती है? तो वेधन क्षमता सबसे अधिक होती है, कहेगा किस किरणों की वेधन क्षमता अधिक हो जाएगा? गामा किरण की। आयनन क्षमता सबसे अधिक कहेगा किसकी होती है? तो अल्फा किरण की। वेधन क्षमता सबसे अधिक होता है गामा किरण की और अल्फा किरण की आयनन क्षमता सबसे अधिक होता है। दस नंबर हो जाएगा, परमाणु बम में प्रयुक्त होने वाला तत्व कौन सा है? तो ये हो जाएगा उपयुक्त दोनों। परमाणु बम में यूरेनियम 235 और प्लूटोनियम दो सौ उनचालीस दोनों का प्रयोग किया जाता है। जो हिरोशिमा पे बम गिराया गया था 6 अगस्त 1945 को, उसमें यूरेनियम 235 का प्रयोग किया गया था। और जो नागासाकी पर बम गिराया गया था 9 अगस्त 1945 को, उसमें प्लूटोनियम दो सौ उनचालीस का प्रयोग किया गया था। आगे देखेंगे, ग्यारह नंबर हो जाएगा, भारत का प्रथम परमाणु संयंत्र कौन सा है? तो ये हो जाएगा तारापुर महाराष्ट्र, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। नरौरा कहाँ पे है? तो ये उत्तर प्रदेश में है। कलपक्कम हो जाएगा तमिलनाडु में। बारह नंबर हो जाएगा, रेडियो सक्रियता की खोज किसने की थी? तो ये किए थे हेनरी बेकुरल ने। और वही उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया था? तो हुगो डी ब्रिज दिए थे। नाभिक के खोज रदरफोर्ड किए थे। आगे देखेंगे, तेरह नंबर हो जाएगा, होलोग्राफी का आविष्कार किसने किया था? होलोग्राफी का आविष्कार किए थे डेनिस गोबर ने, डेनिस गोबोर किए थे। लेजर की खोज किए थे टी एच मैमन ने। और उत्तरी ध्रुव पर जाने वाला पहला व्यक्ति कौन थे? रॉबर्ट पियरी। और दक्षिणी ध्रुव पर जाने वाला पहला व्यक्ति कहेगा तो एमंडसन हो जाएंगे। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर हो जाएगा, पुरानी चट्टानों की जानकारी किस विधि द्वारा प्राप्त की जा सकती है? तो यूरेनियम डेटिंग विधि द्वारा। और जीवाश्म की आयु ज्ञात करने में किसका प्रयोग किया जाता है? कार्बन डेटिंग विधि का। तापयुक्त तापमापी किसके किस पे कार्य करते हैं? जो तापयुक्त तापमापी है ये कार्य करते हैं सीबेक के प्रभाव पे। तापयुक्त तापमापी कार्य करते हैं सीबेक के प्रभाव पे। आगे देख लेंगे, पंद्रह नंबर हो जाएगा, रेडियो सक्रिय पदार्थ उत्सर्जित करता है तो ये करता है अल्फा किरण, बीटा किरण और गामा किरण। और कहेगा कि रेडियो सक्रिय पदार्थ को किससे मापा जाता है? तो जीएम काउंटर से। हाइड्रोजन बम आधारित होता है नाभिकीय संलयन पे, परमाणु बम आधारित होता है नाभिकीय विखंडन पे। आगे देख लेंगे, सत्रह नंबर हो जाएगा, कोबाल्ट साठ उत्सर्जित करता है तो ये करता है बीटा किरणें। और कोबाल्ट पाया जाता है विटामिन बी बारह में, विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम हो जाएगा साइनोकोबालामिन। और कोबाल्ट साठ का प्रयोग किया जाता है कैंसर के उपचार में।
और इन तीनों में कहेगा कि रेडियो सक्रिय किरण कौन सा है, तो केवल गामा किरण। नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर होता है, नाभिकीय विखंडन में जो ट्रिगर होता है वो होता है न्यूट्रॉन। नाभिकीय विखंडन में जो ट्रिगर होता है वो होता है न्यूट्रॉन। और जो इलेक्ट्रॉन का भार होता है ये होता है प्रोटॉन का 1800, जी प्रोटॉन के भार कहेगा तो इलेक्ट्रॉन का 1840 गुना होता है। प्रोटॉन का भार जो होता है इलेक्ट्रॉन का 1840 गुना होता है। आगे देखेंगे उन्नीस नंबर हो जाएगा, पोजिट्रॉन की खोज किसने की थी? पोजिट्रॉन के खोज किए थे एंडरसन 1932 में। और वही पोजिट्रॉन इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण है, पोजिट्रॉन जो है इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण है। बीस नंबर हो जाएगा, कौन सा तत्व रेडियो सक्रिय तत्व नहीं है? तो इसमें जो जर्कोनियम है ये रेडियो सक्रिय तत्व नहीं है, जर्कोनियम नाइट्रोजन में जलता है। बाकी यूरेनियम, रेडियम और प्लूटोनियम ये तीनों रेडियो सक्रिय तत्व है। आगे देख लेंगे इक्कीस नंबर हो जाएगा, लेजर बीम का उपयोग होता है तो ये होता है आंख के चिकित्सा में। और कैंसर के चिकित्सा में उपयोग किया जाता है कोबाल्ट का। कोबाल्ट साठ का उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है कैंसर के चिकित्सा में। और हृदय से संबंधित कहेगा टेस्ट कौन सा है, तो ट्रेडमिल टेस्ट का संबंध हो जाएगा हृदय से। और लेजर बीम का उपयोग होता है आँख के चिकित्सा में। हाइड्रोजन बम को किसने विकसित किया था? हाइड्रोजन बम को विकसित किए थे एडवर्ड टेलर ने। आगे देखेंगे तेईस नंबर हो जाएगा, रडार का पूरा नाम क्या है? तो radio detection and ranging. Radar का उपयोग करते हैं किसी वस्तु को पता लगाने के लिए। न्यूट्रॉन की खोज किसने की? न्यूट्रॉन की खोज किए थे न्यूट्रिनो है। न्यूट्रिनो की खोज कहेगा किसने की थी? तो पाउली। न्यूट्रिनो की खोज किए थे पाउली, कब? तो 1930 में। आगे देख लेंगे पच्चीस नंबर हो जाएगा, रेडियो सक्रियता का मात्रक होता है, तो रेडियो सक्रियता का मात्रक होता है क्यूरी। छब्बीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, प्रोटॉनों एवं न्यूट्रिनो की कुल संख्या का योग है क्या कहलाता है? प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉनों का कुल संख्या के योग कहलाता है द्रव्यमान संख्या। आगे देखेंगे सत्ताईस नंबर हो जाएगा, जीवों के अवशेषों की आयु का पता किस विधि से लगाया जाता है? तो ये कार्बन डेटिंग विधि से लगाया जाता है। और पृथ्वी एवं चट्टान की जो आयु का पता कैसे लगाया जाता है? तो यूरेनियम डेटिंग विधि से। जीव के अवशेष की आयु का पता लगाया जाता है कार्बन डेटिंग विधि से। और पृथ्वी एवं चट्टानों की जो आयु के पता लगाया जाता है यूरेनियम डेटिंग विधि से। आगे देख लेंगे, कोबाल्ट साठ का प्रयोग होता है, कोबाल्ट साठ का प्रयोग होता है कैंसर के इलाज के लिए। और हृदय के इलाज में ट्रेडमिल टेस्ट का संबंध हो जाएगा।
सूर्य की ऊर्जा का मुख्य स्रोत कहेगा क्या है? तो सूर्य की ऊर्जा का मुख्य स्रोत हो जाएगा परमाणु संलयन। और वही तीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध नाभिकीय ईंधन कौन सा है? तो ये हो जाएगा थोरियम, जो कि सर्वाधिक मात्रा में कहाँ पाया जाता है? तो केरल में। इसका अयस्क आपसे पूछेगा तो ये हो जाएगा मोनाजाइट। यूरेनियम, यूरेनियम 235 का प्रयोग कहाँ पे किया गया था? जो हिरोशिमा पे बम गिराया गया था उसमें, और जो नागासाकी पे बम गिराया गया था उसमें प्रयोग किया गया था प्लूटोनियम दो सौ उनचालीस का। इकतीस नंबर देखेंगे, विद्युत चुंबकीय तरंग है, तो विद्युत चुंबकीय तरंग जो है ये गामा किरण हो जाएगा। नाभिकीय त्रिज्या होती है, नाभिक की जो त्रिज्या होती है ये होती है दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर। नाभिक की त्रिज्या कहेगा तो दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर होता है, और परमाणु की त्रिज्या कहेगा तो दस के पावर माइनस दस मीटर है, और परमाणु के आकार कहेगा तो वो भी दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर होता है। आगे देख लेंगे, तैंतीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, परमाणु के नाभिक में उपस्थित होता है, तो परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों उपस्थित होता है, और इसके बाहर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है। प्रोटॉनों का नामकरण, प्रोटॉन का जो है नामकरण किसने किया था? तो ये किया था रदरफोर्ड, और इसका खोज किए थे गोल्डस्टीन ने। आगे देखेंगे पैंतीस नंबर हो जाएगा, परमाणु विद्युत होता है, यानी कि परमाणु जो है विद्युत का क्या होता है? तो उदासीन होता है। इलेक्ट्रॉन ऋणात्मक होता है और प्रोटॉन धनात्मक होता है। विषुवत रेखा पर नमन कोण का मान कितना होता है? तो जीरो डिग्री, और ध्रुव पे नमन कोण का मान होता है नब्बे डिग्री। आगे देख लेंगे सैंतीस नंबर और लास्ट क्वेश्चन है, त्रिविमीय चित्र किसके द्वारा लिया जाता है? त्रिविमीय चित्र लिया जाता है होलोग्राफी के द्वारा। ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। कुछ सुझाव एवं सलाह देना है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहां से डाउनलोड कर लीजिए, या टेलीग्राम पे सर्च भी कर सकते हैं सुबह स्टडी। Thank you.